जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं market ki baat groww ke sath। स्वागत है आप लोगों का आज के एक और धमाकेदार एपिसोड में। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने अभी तक के सारे एपिसोड्स जो हैं वो देखे हैं और बहुत कुछ सीखा है। मुझे कमेंट बॉक्स में आज तक के जो भी एपिसोड्स हुए हैं उनका फीडबैक अगर आप देना चाहें तो ज़रूर दीजिएगा। इससे मुझे और मेरी पूरी की पूरी की टीम को जो है बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगी। आज हम बात करने वाले हैं किसके बारे में? आज हम बात करने वाले हैं एक सुपर एनर्जेटिक व्यक्ति के बारे में। आज हम बात करने वाले हैं इनसे stock market के बारे में, कौन से सेक्टर्स पे ये बुलिश हैं, कौन सी जगह पे जो है इस समय ये आपको सजेस्ट कर रहे हैं कि आप लोगों को जो है इन्वेस्ट करना चाहिए। काफ़ी सारा एक्सपीरियंस है इनके पास। He is none other than Sunil Subramaniam sir. चलिए जरा जानते हैं पहले इनके बारे में। Sunil सर ने आई I T Madras से केमिस्ट्री में अपनी मास्टर्स डिग्री की है, लेकिन कुछ साल में ही वो फाइनेंशियल सर्विसेज इंडस्ट्री में स्विच कर गए थे। उन्होंने S B I, American express और बैंक ऑफ अमेरिका जैसे टॉप फाइनेंशियल सर्विसेज कंपनीज के साथ काम किया है। उसके बाद उन्होंने दो हज़ार पाँच में सुंदरम ए एम सी को ज्वाइन किया। दो हज़ार पंद्रह में Sunil सर को सुंदरम ए एम सी का सी ई ओ बना दिया गया और दो हज़ार अठारह में मैनेजिंग डायरेक्टर भी बन गए। अपने सालों के एक्सपीरियंस और इक्विटी मार्केट के लिए उनकी एनर्जी और पैशन के चलते आज के दिन Sunil सर अपनी इंडस्ट्री में बहुत माने जाते हैं। तो दोस्तों, आज आप लोग तैयार रहिएगा अपनी पेन, कॉपी और पानी की बॉटल के साथ, क्योंकि आज बहुत सारे टेक अवेज हैं, बहुत सारी लर्निंग है और बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जिन पे आप लोग जो है वो एक्शन ले सकते हैं। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं market ki baat groww ke sath with Sunil sir. Sunil sir, welcome to the show. कैसे हैं आप?
बस बहुत बढ़िया,
एंड सर, आज आपसे आ, सवाल पूछने हैं और सवाल सबसे पहले सर हम बात करेंगे ये जो ऑल टाइम हाई निफ्टी ने बनाया है और जो पिछले एक महीने में नैस्डैक में जो है हमें आठ से दस परसेंट के आसपास का जो है उछाल देखने को मिला है।
आप बताइए।
सबसे पहले इसी से शुरुआत करते हैं। क्या अब यहाँ से पता चल रहा है कि हमारी जो रिसेशन वगैरह की बातें थी वो चली गई, इंटरेस्ट रेट का जो फैक्टर था अब वो भी ख़त्म हो चुका है? मार्केट आउटलुक दो हज़ार तेईस के लिए कैसा लगता है आपको?
तो मैं कहूँगा कि ये रिसेशन की बात जो आई थी चली गई, वो नहीं, ठीक नहीं है। अमेरिका और यूरोपियन देशों में अभी भी रिसेशन का माहौल ही चल रहा है, ठीक है।
हम्म
इंडिया के बारे में जो भी आपने सोचा था कि रिसेशन आने वाला है, वो अभी नहीं रहा, क्योंकि इंडिया के बारे में हमारे देश की जो जी डी पी की बढ़त है वो एक डोमेस्टिक ओरिएंटेड कैपिटल एक्सपेंडिचर की ड्राइव से, कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी की ड्राइव से चल रही है। बाहर में जो चल रहा है रिसेशन वाली माहौल, उससे इंडिया का बहुत कम संबंध है। और इसका मेन कारण यह है कि हमारी एक्सपोर्ट्स वर्ल्ड के एक्सपोर्ट्स में खाली दो परसेंट ही है। तो एक रिसेशन के माहौल में एक्सपोर्ट्स के ऊपर ही दबाव आता है ना, तो इंडिया के लिए हमारी पास्ट फेलियर्स जो कह सकते हैं कि हमने एक्सपोर्ट्स को इतना ज़्यादा बढ़ाया नहीं, वही हमारे लिए आज एक प्रोटेक्शन की तौर पर रिसेशन से हमें प्रोटेक्ट कर रही है, राइट।
हम्म
इंडिया के बारे में रिसेशन का कोई डर नहीं है। अमेरिकन मार्केट में ज़रूर रिसेशन की माहौल है, इसके कारण ये अच्छी बात हुई उधर, क्योंकि जब तक कि रिसेशन का क्लैरिटी नहीं आ रहा था, एक स्लो डाउन का क्लैरिटी नहीं आ रहा था, मार्केट को डर था कि रेट हाइक और जाएगा और आगे बढ़ेगी और आगे बढ़ेगी। पर जैसे ही थोड़ी बहुत स्लो डाउन दिख रही है, यानी फेड की रेट हाइक की प्रोग्राम काम कर रही है, ये कॉन्फिडेंस आ गया, तो मार्केट को दो चीज़ सामने दिख रही है। एक, मैं पीक पाँच या सवा पाँच के मैक्स यू एस को रेट्स को जाते हुए नहीं दिख रहा हूँ, चाहे वो अप्रैल में हो या मई में हो। सेकेंड चीज़, अगर वो पीक हो हो गया तो उसके बाद कुछ छः महीने के लिए रेट की पॉज और उसके बाद रेट की कट, क्योंकि रिसेशन के माहौल में आपको ग्रोथ को वापस सपोर्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये मार्केट के लिए एक अच्छी खबर है, क्योंकि रेट्स हाइक होकर फिर डाउन ट्रेंड में जाने के वक्त में अभी फिक्स्ड इनकम में ज़्यादा पैसा नहीं जाएगा तो इक्विटी में आ रहा है। तो एक महीने से जो बदलाव आप देख रहे हैं, ये एक क्लैरिटी और सर्टेनिटी अमेरिकन फेड की पॉलिसी में कुछ थोड़ी ज़्यादा दिख रही है, इसके कारण मार्केट अप ट्रेंड में है अमेरिका में। अब इंडिया की बात करें तो पहली चीज़ हमें ये समझना चाहिए कि इंडिया में जो मार्केट कैप है उसके अंदर छत्तीस प्रतिशत ओनर्स की शेयर्स है, जैसे अजीम प्रेम जी सर की विप्रो की ओनरशिप। मैं क्यों यूँ बता रहा हूँ कि ये बिक्री के लिए नहीं आ सकती है, वो कभी अपना शेयर नहीं बेचेंगे। तो बाकी जो बचा हुआ चौंसठ प्रतिशत का मार्केट कैप है उसी में आपको ट्रेडिंग होता है, उसको कहते हैं फ्री फ्लोट मार्केट कैप, ठीक है। अब ये चौंसठ प्रतिशत के अंदर बिलीव it और नॉट चालीस प्रतिशत एफ I S की ओनरशिप है। तो हमारी मार्केट की हालत हमारे हाथ में नहीं है, वो बाहर वाले के हाथों में है, और वो हमारे देश के बारे में क्या सोचते हैं उससे वो इनफ्लोज लगाएंगे या आउटफ्लोज से निकालेंगे।
हम्म, very interesting.
और उसके लिए भी बात है कि इंडिया की ग्रोथ क्योंकि डोमेस्टिक ड्रिवन और एक सॉलिडिटी है, यानी I am F के आंकड़े दिखा रहे हैं कि छह पॉइंट एक परसेंट अगले साल की ग्रोथ होगी हमारी देश की। भले ही थोड़ा बहुत रिसेशन का माहौल आ गया तो छः से साढ़े पाँच आ गई समझ लीजिए, फिर भी ये साढ़े पाँच में India fastest growing country in the world होगी, राइट।
हम्म
वो तो एक इकोनॉमी और जी डी पी ग्रोथ और कॉर्पोरेट अर्निंग्स ग्रोथ के तौर पर आप देखेंगे तो फॉरेनर्स के लिए इंडिया अट्रैक्टिव है, और पिछले दो तीन साल से ही ऐसी बात रही। मगर फिर भी एक वॉलेटिलिटी आ रही है एफ आई आई के फ्लोस में, जैसे अक्टूबर लास्ट ईयर में से जून this year तक ढाई लाख करोड़ एफ I S ने बाहर निकाला पैसा।
हम्म हम्म
क्यों? और अभी पैसा वापस आ रहा है, उसके पहले भी पैसा आया था, क्योंकि इसका आंसर एक ही चीज के ऊपर होता है, वो है तेल का दाम। क्योंकि इंडिया ऐसा देश, एक ग्रोइंग जी डी पी देश, जैसे हमारी मैन्युफैक्चरिंग भी बढ़ रही है तो तेल की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है, और उस तेल के अंदर हमारे पास बिल्कुल हमने देश में ज़्यादा ऑयल का रिजर्व्स नहीं है, तो तिरासी प्रतिशत हम तेल इंपोर्ट करते हैं।
अच्छा अच्छा।
तो बाहर वाले तेल का दाम से हमारी इकोनॉमी, हमारी ट्रेड डेफिसिट, फिस्कल डेफिसिट, हमारे कॉर्पोरेट की अर्निंग्स, हमारे लोकल की इन्फ्लेशन, हमारे करेंसी, इस सब के ऊपर असर पड़ता है।
जो अक्टूबर लास्ट में क्या हुआ था कि तेल का दाम साठ से एक सौ पच्चीस डॉलर तक बढ़ गया था। तो एक बढ़ती हुई तेल के दाम में इंडिया के लिए बहुत से नुकसान हो सकते थे, ऐसी सोच थी एफ I S की। जैसे इन्फ्लेशन ज़बरदस्त बढ़ेगा, करेंसी बहुत वीकेन होगी, कॉर्पोरेट की मार्जिन सफ़र होगी, फिस्कल डेफिसिट का खराब होगी, तो इसलिए उन्होंने ढाई लाख करोड़ का पैसा निकाला। अब जुलाई से क्या हुआ है कि यू एस में ये इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने, क्योंकि यू एस में इन्फ्लेशन डेढ़ परसेंट से नौ परसेंट तक चल गया था, छह गुना। तो ये माहौल को उनको इन्फ्लेशन कंट्रोल करना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हो गया था। तो उन्होंने रेट हाइक का इस्तेमाल किया, क्योंकि यू एस में सब डिमांड ड्रिवन इकोनॉमी है, डिमांड को कूल करके ही वो इन्फ्लेशन को नीचे ला सकते हैं। और उस कोशिश में दो चीज़ होती हैं, एक तो इन्फ्लेशन कंट्रोल में आए मगर ग्रोथ, जी डी पी ग्रोथ भी गिरेगा, तो नेचुरली स्लो डाउन और रिसेशन का माहौल आ रहा है, राइट। तो ऐसी हालत में तेल की दाम गिरने लगी, एक सौ पच्चीस की दाम जो थी उससे गिर गिर कर पचहत्तर तक गई, फिर वापस नब्बे तक गई, फिर अभी अस्सी के आसपास है। तो ये गिरते हुए तेल इंडिया के लिए पॉजिटिव है। तो वापस जुलाई से एफ I S की वापसी आपने देखा। अब दो हज़ार तेईस की बात करें, अपने मार्केट लाइफ टाइम है इसलिए पहुंचा है क्योंकि भले ही एफ I S ने खाली अस्सी हज़ार करोड़ वापस लाए हैं, but mutual funds, domestic funds इतने स्ट्रांग रहे हैं, एस I P book इतनी स्ट्रांग रही है, तो म्यूचुअल फंड्स भी उसके साथ खरीदारी कर रहे हैं। तो दोनों को मिलते हुए जो खरीदारी मार्केट में हो रही है वो वापस अक्टूबर की हाइस में मार्केट को ले चली। अब लोग पूछ रहे हैं कि अरे वापस प्रीवियस हाई को आ गया मार्केट, अब आगे कैसे बढ़ेगा? आगे इसलिए बढ़ेगा क्योंकि जैसे रिसेशन का माहौल सामने आता है ये तेल शायद और गिर सकता है, शायद एक दो महीने के लिए ऐसे ही लेवल पे रहेगा, क्योंकि अब वेस्टर्न देशों में एक विंटर ठंडी की माहौल है, ठंडी के माहौल में उनको हीटिंग के लिए तेल की ज़रूरत है, तो तेल का डिमांड थोड़ी स्ट्रांग रहेगी इस दिसंबर जनवरी फरवरी महीने में। बट मार्च आते ही जैसे समर, स्प्रिंग और समर शुरू होता है, जैसे ही तेल का दाम गिरेगा, स्लो डाउन भी होगा, तो तेल और गिरने की एक गुंजाइश है। तो समझिए कि ढाई लाख करोड़ नौ महीने में बाहर गया, अस्सी हज़ार करोड़ ही बाकी आ, वापस आया है, तो एक लाख पिचहत्तर हजार करोड़ एफ I I पैसा अभी वापस इंडियन मार्केट में आने को बाकी है। तो दो हज़ार तेईस में इसकी वापसी मैं देख रहा हूँ धीरे धीरे, जैसे क्लैरिटी आती है तेल के दाम की गिरावट के बाद, और इसलिए market new life time highs दो हज़ार तेईस में पहुंच सकती है और ज़रूर पहुंचेगी। यही है मेरी आ, सोच।
Outlook for two thousand twenty three. तो सर काफ़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट आपने मुझे बताया और मैं इससे ये समझा कि यू एस में जब रिसेशन आता है तो तेल के प्राइसेस कम होते हैं, उससे इंडिया के जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, ये जो इंडिया की ऑयल की कंजम्पशन है, उसके प्राइसेस इंडिया को कम लगने लग जाते हैं और इंडिया के प्रॉस्पेक्ट्स अच्छे हो जाते हैं, जिसके चलते एफ आई आई जो है इंडिया में इंटरेस्ट दिखाने लग जाता है। एंड आपने मेरे आने वाले दो तीन क्वेश्चंस का जवाब जो है इसी के अंदर दे दिया। मैं यही पूछने वाला था कि एफ आई आई का जो इनफ्लो हुआ है अभी हमने जो पिछले दो तीन महीने में देखा है उसका क्या कारण है, और आपने बहुत अच्छे से जो है उसको एक्सप्लेन कर दिया। लेकिन सर इसमें एक क्वेश्चन मेरा और है कि अगर कल को फेड, ऑल्दो आपने समझा दिया बट मैं इसको फेड के रेट के हिसाब से जो है वो एक बार सुनना चाहता हूँ, अगर कल को फेड जो है वो रेट हाइक करता है तो क्या एफ आई आई यहाँ से दोबारा निकलेगा? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि रेट हाइक करेगा तो क-, क-, हमेशा हमने देखा है कि जब भी वहाँ पे रेट हाइक होते हैं फेड यहाँ से निकाल लेता है और वहाँ पे जाके जो है डेट्स वगैरह में जो है अपने पैसे लगाता है।
तो एक बात मैं इक्विटी की मार्केट के बारे में आपको बताना चाहूँ, आपके दर्शकों को भी, कि sell on the rumour buy on the fact बोलते हैं ना, buy on the rumour sell on the fact होता है। ओके, क्यों मैं कह रहा हूँ ना, रूमर को आप सब्स्टिट्यूट कीजिए एक्सपेक्टेशन, राइट। अब फेड रेट हाइक करने वाला है, ये मार्केट ने डिस्काउंट कर दिया है, तो फेड का जो रेट हाइक होगा उसका कोई असर नहीं होगा। क्या फेड जब रेट हाइक करती है अगले क्वार्टर के बारे में कुछ बताती है, उससे ही कुछ ना कुछ असर पड़ेगा। तो आने वाले दिन में रेट हाइक, मैंने कहा ना आज साढ़े तीन के प्रतिशत है दस साल का यू एस ट्रेजरी का बोरोइंग, शॉर्ट टर्म चार परसेंट के करीब है, मगर मार्केट ने ऑलरेडी पाँच सवा पाँच तक का रेट हाइक को ऑलरेडी एंटिसिपेट कर दिया है और एक्सेप्ट भी कर लिया है। तो अगर फेड कहती है कि मैं सवा पाँच नहीं करने वाला हूं, साढ़े पाँच करने वाला हूं, तो ये मार्केट के लिए नेगेटिव सरप्राइज होगी। अगर फेड ने कहा कि मैं मेरे को पौने पाँच ही ठीक लग रहा है, तो मार्केट के लिए पॉजिटिव सरप्राइज निकलेगी। तो रेट हाइक से ज़्यादा expectation of the rate hike जो आती है आने वाले दिन के लिए, वो ज़्यादा मायने रखती है। और अगर ऐसा हुआ कि फेड ने रेट हाइक करते हुए बताया कि मेरे को टारगेट रेट हाइक साढ़े पाँच दिख रही है, ऐसा कोई सिग्नल आया तो मार्केट वो नेगेटिवली लेंगी कि अरे यार हमने सोचा कि ये सवा पाँच पे रुक जाएगा, नहीं ये और बढ़ने वाला है, तो आप देख सकते हैं कि शायद थोड़ी फ्लोज की रिवर्सल हो सकती है शॉर्ट टर्म में। तो ये ट्रैक करने की ज़रूरत है, वही इसलिए कहते हैं कि फेड की कमेंट्री इतनी ही इंपॉर्टेंट है जितनी कि उनकी एक्शन।
राइट राइट सर एक एक क्वेश्चन मेरे माइंड में है अब रिटेल इन्वेस्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो बहुत लोग वेट कर रहे थे मार्केट गिरेगा हम इन्वेस्ट करेंगे, मार्केट गिरा भी, अब अपने ऑल टाइम हाई पे आ गया है। अब वो डर रहे हैं कि अब तो ऑल टाइम हाई पे है, अब इन्वेस्ट करने का सही समय है नहीं, अब तो सारे स्टॉक्स जो हैं अपनी प्रीमियम वैल्यूएशन पे एक सम, इस समय जो है वो आ चुके हैं। तो इस समय एक रिटेल इन्वेस्टर के पास जिसके पास पैसा है और वो इन्वेस्ट करना चाहता है, आप उसको क्या गाइड करना चाहेंगे?
दो तीन चीज़ मैं कहूँगा कि रिटेल इन्वेस्टर्स ऑलवेज लेवल देखता है सेंसेक्स या निफ्टी की।
हम्म।
मगर वैल्यूएशंस पूरी तरह समझ नहीं पाता है, क्योंकि डिस्क्लोज जो होते हैं वैल्यूएशन वो ट्रेलिंग पी के होते हैं ज़्यादातर। तो मार्केट ऑलवेज एक फॉरवर्ड लुकिंग मार्केट है। इक्विटी मार्केट को कहते हैं ये lead indicator of the economy है। तो फॉरवर्ड लुकिंग आप देखें तो आज let's say Nifty का पी बाईस पे है वन ईयर फॉरवर्ड, राइट, और हमारी लॉन्ग टर्म एवरेज करीबन बीस के करीब है। और जो अक्टूबर में हाई था शायद वो पहुंच चुका है मार्केट, मगर उसके पहले दिसंबर दो हज़ार सत्रह में जो हाई था ओवरऑल मार्केट्स का वो अभी पहुंचा नहीं है, क्योंकि वो पच्चीस के पी के करीब था। तो नंबर वन। नंबर टू, ये इक्विटी मार्केट एक्सपेक्ट कर रही है एक इकोनॉमी की ग्रोथ और उसके पीछे ई पी एस की ग्रोथ। तो हर साल ई पी एस की ग्रोथ बढ़ते बढ़ते मार्केट को भी बढ़ना ही ज़रूरी है ना। तो मार्केट का कोई लाइफ टाइम हाई से आगे और एक लाइफ टाइम हाई नहीं बन सकता है, ये गलत सोच है। मार्केट हर साल एज लॉन्ग एज माहौल ठीक है, लिक्विडिटी ठीक है, जी डी पी ग्रोथ ठीक है, हर साल नए हाइज करता ही रहेगा। तो लॉन्गर टर्म में आपको मार्केट की लेवल नहीं देखनी है, आपको कंसिस्टेंटली लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग पे रहनी है, because ultimately आपको देखिए इक्विटी मार्केट लॉन्ग टर्म में देश की नॉमिनल जी डी पी ग्रोथ को रिफ्लेक्ट करती है। एक लॉन्ग टर्म अवधि पे देखें आप तो तो इंडिया की नॉमिनल जी डी पी ग्रोथ की एक्सपेक्टेशन रही है कि अगर छः परसेंट का रियल जी डी पी ग्रोथ है और छः परसेंट की इन्फ्लेशन है तो बारह परसेंट का नॉमिनल जी डी पी ग्रोथ है। तो कई साल में हो सकता है कि थोड़ा करेक्शन आए, कई साल में हो सकता है कि बीस परसेंट का रिटर्न आए, मगर एक लॉन्गर टर्म में आप एवरेज देखें तो ये बारह परसेंट तो मिनिमम मार्केट को बढ़ना है एक लॉन्गर टर्म में। तो ऐसी हालत में मैं रिटेल इन्वेस्टर्स को कहूँगा कि आप ये मार्केट के लेवल्स के बारे में सोच सोच कर अपना एक्शंस मत लीजिए। आप ये लीजिए कि आपको क्या लग रहा है। I mean advisers, experts आप और सब बहुत आपको गाइडेंस देंगे, मगर इकोनॉमी की ग्रोथ अगर मैं आपको कॉन्फिडेंस है तो एक ब्रॉडर मार्केट में अगर निवेश करेंगे तो आप गलत नहीं होंगे। मैं वही कहूँगा कि बहुत ज़्यादा मैंने लार्ज कैप में डाला, उसको निकाल के मिड कैप में डाला, ऐसी चर्न करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी चीज़ है, एट ऑलवेज एक मल्टी कैप अप्रोच रखिए, because different time frames में डिफरेंट कैप कर्व्स परफॉर्म करती है। ये प्रिडिक्ट करके एक बहुत सुस्ती से हम एक से दूसरे, इसमें से उसमें उसमें नहीं कर सकते हैं। ये फ्रीक्वेंट चर्निंग एक बहुत गलत थिंग है जो उनको प्रॉफिट पूरा पाने से प्रिवेंट करती है। तो मैं कहूँगा कि एक मल्टी कैप पोर्टफोलियो से आप स्टे इन्वेस्टेड रहें, इंडिया की भविष्य आपकी पोर्टफोलियो के भी भविष्य अच्छा बना देगी।
क्या बात है, बहुत बढ़िया। सर इसमें एक मेरे पास क्वेश्चन है, मेरे पास दो क्वेश्चन निकले इसमें से। सबसे पहला क्वेश्चन तो ये, जब हम बात करते हैं जैसे आपने बताया कि जो नॉमिनल जी डी पी है लगभग उतना रिटर्न जो है वो हमें मार्केट देता है लॉन्ग रन में, हम उसी के आसपास जो है वो रहते हैं।
सर जब हम एक एक मैं बोलूँगा कि एक एनॉमली है, एक एक्सेप्शन है, लेकिन जापान की बात जो हम करते हैं तो जापान में क्या इतने समय तक हमारा जो हमने देखा कि उनका जो इंडेक्स था वो सेम लेवल पे ही बना रहा, या अगर मैं बात करूं तो बीस साल तक मेरे ख्याल से उसने कोई रिटर्न नहीं दिए, बीस पच्चीस साल तक उसने कोई रिटर्न नहीं दिए। तो क्या एक लेमैन ये समझ ले कि जापान का उस समय जी डी पी नहीं बढ़ा या कुछ और फैक्टर्स थे, और ऐसा होना इंडिया में कितना पॉसिबल है?
देखिए, जापान में क्या है कि इंटरेस्ट रेट ज़ीरो परसेंट के करीब है बहुत साल से। सेकेंड चीज़ जापान की इकोनॉमी के बारे में है कि वो उसका अस्सी परसेंट एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इकोनॉमी है। तो जापान की लोकल इकोनॉमी की ग्रोथ वर्ल्ड की इकोनॉमी की ग्रोथ के हिसाब से चलती है। तो क्या हुआ था उधर कि stock market में उसको बहुत आगे से डिस्काउंट कर लिया कि वर्ल्ड की ग्रोथ के ऊपर जापान ज़रूर बढ़ेगा, और उम्मीद ऐसी नहीं निकली, इसलिए जापानीज मार्केट में वो एक स्टडीनेस। और जब ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट है तो इक्विटी मार्केट का प्रीमियम होता है एक या दो परसेंट उसके ऊपर। इंडिया में सेवन परसेंट इंटरेस्ट रेट है तो प्रीमियम होता है तो बारह परसेंट मिल सकती है। तो एक इंटरेस्ट रेट आपको रिस्क फ्री जो रिटर्न होता है वो ज़ीरो परसेंट के करीब है। तो कैपिटल फ्लोज भी जापान से बाहर जाने लगे, तो लोकल डिमांड उतना नहीं था स्टॉक्स के लिए, इसलिए स्टॉक में बढ़त नहीं थी कि सब लोग सोचते कि अरे ज़ीरो परसेंट डेट मार्केट में इंटरेस्ट रेट है तो इक्विटी मार्केट एक या दो परसेंट देगा तो उसके भले ही मैं बाहर जाके निवेश कर लूंगा। तो एक लोकल लिक्विडिटी की सपोर्ट नहीं थी जापानीज मार्केट के लिए because of a low interest rate scenario जो उन्होंने बना रखा था।
राइट राइट मतलब वो लोग इंडिया में आके एफ डी कर दे तो उनको बड़ा अच्छा लग लग जाएगा कि उनकी इक्विटी मार्केट से अच्छा रिटर्न मिल रहा है। ग्रेट। दूसरा क्वेश्चन सर मेरे पास ये है कि हमें जो भी हमारी आपसे बात हुई है, आपके हमने और भी जो इंटरव्यूज वगैरह देखे, आप हमेशा मिड कैप और स्मॉल कैप पे बहुत ज़्यादा बुलिश रहे हैं। अगर मिड कैप और स्मॉल कैप का अगर हम पिछले डेढ़ दो साल का परफॉर्मेंस देखें तो मतलब बहुत अच्छा आया, उसके बाद एक आराम से जो है वो बैठ गए हैं, अभी उतनी ग्रोथ नहीं आई है। अगर मैं निफ्टी फिफ्टी के मुकाबले उन्हें देखता हूँ जितना निफ्टी फिफ्टी में जंप आ गया है, अभी मिड कैप स्मॉल कैप जो है थोड़ा सा पीछे चल रहे हैं। तो क्या अभी भी वो बुलिशनेस आपके माइंड में है? क्या ये सही समय रहेगा मिड कैप और मिड कैप और स्मॉल कैप में अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को एक्सप्लोर करने का?
बिल्कुल रहेगा। इसके लिए मैं तीन कारण बताऊंगा आपको, राइट।
हम्म
तो पहली चीज़ ये है कि मिड कैप में खरीदारी होती है जब डोमेस्टिक इकोनॉमी की स्थिति अच्छी दिख रही हो, ओके, नंबर वन, क्योंकि ज़्यादातर मिड एंड स्मॉल कैप एक डोमेस्टिक ओरिएंटेड कंपनीज होते हैं। थोड़े बहुत I T में होते हैं तो वो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड होते हैं, थोड़े बहुत फार्मा में होते हैं, बस, मगर ज़्यादातर मिड कैप और स्मॉल कैप का डोमेस्टिक इकोनॉमी के साथ ताल्लुक रहता है, number one.
Hmm
Number two, mid cap में क्या होता है कि लिक्विडिटी लार्ज कैप से बहुत कम होती है, तो खरीदारी का लेवल जो इक्वल लार्ज कैप में आया तो शायद दो परसेंट लार्ज कैप में बढ़त होगी तो मिड कैप में पाँच या छः परसेंट बढ़त होगी, और गिरावट के समय भी लार्ज कैप में उतना शेयर बिके तो दो परसेंट की गिरावट होगी, मगर मिड कैप में सात आठ परसेंट की गिरावट आ सकती है, राइट। तो थोड़ी बहुत लिक्विडिटी आके उधर बहुत एक डिफरेंस करती है वो चीज़। तीसरी बात है, मिड कैप में और स्मॉल कैप में नब्बे परसेंट खरीदारी लोकल प्लेयर्स करते हैं, एफ I S का कुछ उसमें ताल्लुक नहीं रहता है, राइट। तो ऐसी हालत में अब मिड कैप की परफॉर्मेंस में पीछे देखें, मैं कहूँगा कि आपको मैं तीन डेट बताऊँगा, दिसंबर दो हज़ार सत्रह, मार्च दो हज़ार बीस और अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस।
हम्म
ये क्यों बता रहा हूँ मैं, ये दिसंबर सत्रह और अक्टूबर इक्कीस दोनों मार्केट के हाई लेवल्स थे और मार्च दो हज़ार बीस कोविड के टाइम में मार्केट से सबसे लो लेवल था। तो सिचुएशन ये रही है कि दिसंबर सत्रह में क्यों हाई पे थे, क्योंकि चौदह से सत्रह क्योंकि बीजेपी सरकार की शुरुआत हुई तो सब माहौल अच्छा चल रहा था, तो उस टाइम पे मिड कैप का पीई पैंतीस पीई पे चला गया था, क्योंकि डोमेस्टिक इकोनॉमी की सिचुएशन बहुत अच्छी दिख रही थी।
राइट। हम्म
दो हज़ार सत्रह से बीस जब डोमेस्टिक इकोनॉमी की डाउनटर्न शुरू हुई, क्योंकि I L F S crisis, D H F L crisis, negative inflation, तो उसके बाद कोविड का हर्षा भी आया, तो मार्च में एकदम भयंकर गिरावट आ गई थी मार्च दो हज़ार बीस में। तो the fall in the valuation of mid cap, the index का करेक्शन बहुत भयंकर हुआ था फ्रॉम दिसंबर दो हज़ार सत्रह टू मार्च, क्योंकि इकोनॉमी की सिचुएशन भी अच्छी नहीं। अब मार्च दो हज़ार बीस में क्या हुआ, इनिशियली लॉकडाउन और ये वाली चीज़ के कारण डोमेस्टिक इकोनॉमी की ग्रोथ भी अच्छी नहीं दिख रही थी। उसके बाद एक वी शेप धीरे धीरे रिकवरी हुआ, मगर at the same time large caps में फॉरेनर्स ने बहुत इंडिया में निवेश करना शुरू किया, क्योंकि तेल का दाम बीस डॉलर तक गिर गया था कोविड के टाइम में।
हम्म हम्म
तो मार्केट की जो रैली रही थी पोस्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी, एक F I I driven rally थी, इसलिए आपको लार्ज कैप इंडेक्स की बढ़त पंद्रह से लेकर पच्चीस पी तक बढ़ गई थी, और मिड कैप और स्मॉल कैप में भी बढ़त थी, मगर लिक्विडिटी बहुत कम होने के कारण भी हुई थी, मगर supply of funds mid cap small cap के लिए नहीं थे, because even domestic mutual funds के पास पैसा नहीं था, क्योंकि इन्वेस्टर्स बाहर निकाल रहे थे, राइट।
हम्म
ये फ्लो की पैटर्न ने डिसाइड किया कि लार्ज कैप्स बेहतर परफॉर्म करें। अब अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस से क्या हुआ, फर्स्ट नाइन मंथ्स में एफ I S ने लार्ज कैप्स को बेचा।
हम्म
अब डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड के पास पैसा आ रहा था, राइट, तो उन्होंने वो लार्ज कैप को खरीदा, not mid and small cap, because since F I S बेच रहे थे उनको सस्ते में लार्ज कैप स्टॉक्स मिल रहे थे। तो ये म्यूचुअल फंड के पास जो फ्लो आया वो लार्ज कैप की ओर ज्यादा गया, क्योंकि गुड क्वालिटी स्टॉक्स सस्ते में मिल रहे थे, क्योंकि F I S blindly India को बेच रहे थे।
हम्म हम्म सस्ते मिल रहे थे।
तो उसके बाद अब की हालत क्या है कि अस्सी हजार करोड़ एफ I S का वापस आया है, तो थोड़ा बहुत लार्ज कैप बढ़ने लगा है, बट फिर भी उतने लेवल तक अभी नहीं बढ़ा कि म्यूचुअल फंड्स को डर आ गया कि लार्ज कैप में और ज़्यादा रिटर्न नहीं बन सकता।
हम्म
तो आज दोनों डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड और F I Is large cap के क्षेत्र में ज़्यादा खरीदारी कर रहे हैं, मगर जैसे ही ये अस्सी हज़ार करोड़ से बाकी जो पौने दो लाख करोड़ पैसा और आएगा तो लार्ज कैप की वैल्यूएशन और बढ़ने लगेगी, तब डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड्स अपना एलोकेशन को लार्ज कैप एफ I S को बेचते मिड एंड स्मॉल कैप पे डाइवर्ट करेंगे, क्योंकि अब इंडियन इकोनॉमी की हालत डोमेस्टिक स्टोरी की भी अच्छी लग रही है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट साइकिल और कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी साइकिल ये दोनों चीज़ ही हमारे इकोनॉमी को आगे लेने वाले हैं।
हम्म
इधर ज़्यादातर stocks mid and small caps है। तो आने वाले दिन में जैसे ही लार्ज कैप्स का वापसी देखेंगे, म्यूचुअल फंड्स अपने स्टॉक्स को उनके हाथ में सौंपते हुए उस पैसे को लेकर मिड कैप में रीअलोकेट करेंगे, तो वन रुपी जो लार्ज कैप में पाँच परसेंट का गिरावट दिखा सकता है, वो पंद्रह परसेंट का गेन मिड कैप में आएगा, because liquidity में ज़मीन आसमान का फर्क है between large cap and mid and small cap. तो अगले साल दो हज़ार तेईस मैं समझता हूं कि ये मिड एंड स्मॉल कैप की साल होगी, क्योंकि ये जो डाइवर्शन ऑफ फ्लोज टुवर्ड्स जहाँ पे ग्रोथ की विजिबिलिटी है, और नेचुरली एक्सपोर्ट ओरिएंटेड सेक्टर्स जैसे I T ज़्यादातर लार्ज कैप इंडेक्स में है, वहाँ रिसेशन का माहौल का असर दिखेगा, तो नेचुरली वहाँ से भी डाइवर्ट हो रहा है, इसलिए I T index में करेक्शन आपने देखा।
हम्म
तो ये मेरे लिए दो हज़ार तेईस एक एक चेंज ओवर पीरियड है जहाँ पे आप मिड एंड स्मॉल कैप को leadership both in terms of better earnings uh, expectation and in terms of liquidity allocation to mid cap, ये दोनों चीज़ मैं मिड कैप्स के लिए पॉजिटिव दो हज़ार तेईसवें साल में देख रहा हूँ।
राइट। तो अब सर इसमें रिटेल इन्वेस्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन पूछता हूँ मैं कि देखिए, एक बार को रिटेल इन्वेस्टर निफ्टी फिफ्टी में से स्टॉक चूज कर लेता है, उसे दिखता है क्लियर लीडर्स हैं मार्केट में, सबसे पहले सबसे आगे चल रहे हैं, स्टैब्लिश कंपनी है, पच्चीस पच्चीस साल का ट्रैक रिकॉर्ड है, तीस तीस साल का ट्रैक रिकॉर्ड है या उससे भी ज़्यादा का ट्रैक रिकॉर्ड है। लेकिन when it comes to mid cap and small cap space, तो वहाँ एक तो रिटेल इन्वेस्टर उस कंपनी के बारे में बहुत कम जानता है, प्लस उसके बारे में मार्केट में भी नॉलेज जितनी ओपनली हमें लार्ज कैप के बारे में मिल जाती है, निफ्टी फिफ्टी स्टॉक्स के बारे में मिल जाती है, लेकिन उन स्टॉक्स के बारे में बहुत कम नॉलेज मिलती है। तो ऐसे में आपका क्या गाइडेंस रहेगा रिटेल इन्वेस्टर के लिए, whether they should go for individual stock selection in mid cap and small cap space, या फिर वो एक म्यूचुअल फंड की तलाश के थ्रू जाएं और मिड कैप और स्मॉल कैप फंड्स में निवेश करना शुरू करें?
बिल्कुल, जो सेकेंड चीज़ आपने कही, मिड एंड स्मॉल कैप में आपको बिल्कुल खाली म्यूचुअल फंड्स के ऊपर रिलाई करना चाहिए। इंडिविजुअल स्टॉक सिलेक्शन में बहुत मुश्किल आती है, क्योंकि दो तीन चीज़ें इसके पीछे। एक ये होती है कि मिड कैप्स में एक timing of entry and timing of exit होता है, राइट?
राइट।
तो वो एक चीज़ आ, उनको ट्रैक करना इतना आसान नहीं है। सेकेंड, इंफॉर्मेशन पब्लिक डोमेन में जो होता है वो मिड एंड स्मॉल कैप का कम होता है, इसलिए म्यूचुअल फंड्स डायरेक्टली उन कंपनियों से बातचीत करके उनके बिजनेस को समझते हुए अपना डिसीजंस लेते हैं। तीसरी बात यह है कि आपको स्मॉल कैप इंडेक्स में जितने स्टॉक है उतने स्टॉक्स बाहर है इंडेक्स से, तो खाली इंडेक्स की स्टॉक से ही बात नहीं चलती है, आपको ओवरऑल इकोनॉमी में जो टोटल लिस्टेड यूनिवर्स है उसमें से आपको फ़ायदा उठाने की ज़रूरत है। फोर्थ चीज़ मैं कहूँगा कि कॉरपोरेट गवर्नेंस, देखिए कंपनी के पीछे ओनर्स कैसे हैं, वो कैसे उनके चाल सलीके हैं, है ना, कैसे चलाते हैं बिजनेस, क्या उन्होंने अपने शेयर्स को प्लेज करके बिजनेस चला रहा है, तो बहुत रिस्क होता है उसमें, राइट? तो ये सब बातें भी अहम चीज़ रखती है एक मिड कैप स्मॉल कैप की दाम की घटाने की या बढ़ाने की एक डिसीजन से। और फिर फाइनली क्या होता है कि कुछ ऑपरेटर्स भी प्ले करते हैं stock market में, स्मॉल कैप और स्मॉल मिड कैप स्टॉक्स में।
हम्म
उनकी चीज़ के कारण जो होता है ना कि अनएक्सपेक्टेडली एक स्टॉक बढ़ती है फिर स्टॉक गिरती है, ये बहुत हानिकारक चीज़ है एक रिटेल इन्वेस्टर के लिए। तो मैं कहूँगा ऑन the balance आपको मिड एंड स्मॉल कैप क्षेत्र में आप बिल्कुल अपना रिलायंस म्यूचुअल फंड्स के ऊपर कीजिए, वहाँ पे थोड़ा डिवर्सिफाई कीजिए, क्योंकि यूनिवर्स इतना बड़ा है, आप दो तीन स्मॉल कैप फंड और दो तीन मिड कैप फंड ऐसे आपने स्प्रेड कर दिया तो आपका पूरा यूनिवर्स का एक अच्छा प्रोटेक्शन मिल सकता है। मैं वही कहूँगा कि रिसर्च और नॉलेज का इम्पोर्टेंस मिड कैप और स्मॉल कैप में लार्ज कैप के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है, और उतना टाइम, एनर्जी, फाइनेंशियल रिसोर्सेज ये सब रिटेल इन्वेस्टर्स के पास ज़रूर नहीं होगा।
हम्म अब इसी में एक और क्वेश्चन निकलता है कि अभी आपने एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी कि दो हज़ार तेईस जो है वो रहने वाला है मिड कैप और स्मॉल कैप के नाम, यानी उनके लिए बहुत ब्राइट ईयर रहने वाला है, एंड आपने पूरा उसको सपोर्ट भी किया फैक्ट्स के साथ। अब इसमें एक क्वेश्चन ये है कि क्या मिड कैप और स्मॉल कैप में ये लमसम इन्वेस्टमेंट का समय है या अभी भी एक स्टैगर्ड फॉर्म में चलें, वेट करते रहें, पूरे इन्वेस्टमेंट को हम अपने एक एक साल के अंदर डिवाइड कर दें कि हम एक साल के अंदर इन्वेस्ट करेंगे, या अगर लमसम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, मनी है अवेलेबल तो कर दी जाए?
मनी है अवेलेबल तो कर दी जाए। आ, मैं क्यों ये कह रहा हूँ ना कि आ, एक इन्वेस्टमेंट का टाइम फ्रेम की बात होती है। अगर आप दो साल की टाइम फ्रेम से कर रहे हैं तो फिर आप एक वॉलेटाइल टाइम में छः महीने के ऊपर आपने स्टैगर किया तो दो साल के टाइम में आपको डिफरेंस पड़ सकता है रिटर्न में, क्योंकि आपने सस्ते में खरीदा। मगर एक तीन से पाँच साल के टाइम फ्रेम में जाएं और अगर मार्केट में सोचिए कि पाँच साल में पैसा डबल होता है, यानी रूल ऑफ सेवेंटी टू आप अप्लाई करें, फोर्टीन फिफ्टीन परसेंट का रिटर्न, तो आपको ये टेन रुपीज़ पे खरीदा, नाइन एटी पे खरीदा, नाइन नाइन्टी का कोई असर नहीं पड़ता है।
हम्म
तीन साल या पाँच साल के बाद आपका टोटल रिटर्न में instead of twenty two percent twenty one percent आएगा। तो मेरे ख्याल में एक लॉन्गर टर्म इन्वेस्टर को अगर आपका इनकम मंथली आ रहा है तो उसी हिसाब से इन्वेस्ट कीजिए एस I P को। अगर हाथ में लमसम है, मैं कहूँगा कि आपको एक ही शॉट में maybe max three months time frame, अगर उतना आपके पास डर है तो एक तीन महीने में आप तीन मार्केट के करेक्शन, क्योंकि ये करेक्शन का इंतजार करते करते आप बहुत मौका खो चुके होंगे।
राइट, ये बहुत बार होता है कि करेक्शन का इंतज़ार करते करते मौके खो जाते हैं। हम सेवेंटी एट हंड्रेड से भी करेक्शन का वेट कर रहे थे कब चार हज़ार आएगा तो तो इन्वेस्ट करेंगे। बट एनीवेज, अब आप बात करते हैं सर, कुछ सेक्टर स्पेसिफिक बात करते हैं, तो टॉप थ्री सेक्टर्स अगर आपसे बोला जाए कि बताएं आने वाले दो तीन साल में टॉप थ्री सेक्टर्स कौन से होने वाले हैं और कौन से दो तीन सेक्टर्स हैं जिन पे आप बुलिश हैं?
तो मेरे लिए सबसे पहला उम्दा सेक्टर है बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज।
तो इसके अंदर बहुत से सेगमेंट्स है, प्राइवेट सेक्टर बैंक्स है, पब्लिक सेक्टर बैंक्स है, एन बी एफ सीज हैं, इंश्योरेंस कंपनीज है, एसेट मैनेजमेंट कंपनीज है, वेल्थ मैनेजमेंट कंपनीज है, ये सब है। कुछ लेंडिंग की तरफ है, कुछ वेल्थ मैनेजमेंट की तरफ है। इंडिया की ग्रोथ में बैंक्स का बहुत बड़ा हाथ होता है। और क्या हुआ है कि बैंक्स ने कोविड के टाइम में जो प्रॉब्लम फेस किया था अब उससे बाहर आ चुके हैं। और ख़ास करके चीज़ यह है कि उन्होंने अपना एन पी ए का प्रोविजनिंग करके बहुत हेल्दी बैलेंस शीट करा दिया है। और दूसरी चीज़, उन्हें अपना लेंडिंग बुक को एक फ्लोटिंग रेट पे करा दिया। तो अभी जैसे ही रेट हाइक्स हो रही हैं, उन्होंने अपना तीस पैंतीस बेसिस पॉइंट्स ही डिपॉजिट रेट्स को बढ़ाए, मगर सौ बेसिस पॉइंट्स के करीब उन्होंने लेंडिंग रेट्स को बढ़ा दिया। तो ये एक चीज़।
राइट।
दूसरी उनके लिए तीसरी positive, first low N P A, second floating rate, third ये चीज़ है कि दस साल से इंडिया में कॉर्पोरेट लेंडिंग कुछ ज़्यादा हुआ नहीं, यानी कॉर्पोरेट कैपेक्स कुछ ज़्यादा हुआ नहीं, इसलिए कॉर्पोरेट का लेंडिंग ज़्यादा हुआ नहीं। बट अब माहौल है कि कॉर्पोरेट्स अपना कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं, पी एल आई स्कीम के ज़रिए भी कैपेक्स चालू हो रहा है। तो मैं समझता हूँ कि कॉर्पोरेट लेंडिंग एक नया लीज ऑफ लाइफ देगी अभी बैंक्स को, और वहाँ पे पब्लिक सेक्टर बैंक्स को थोड़ा बेटर मार्केट शेयर होता है क्योंकि उनकी small and medium scale sector में एक्सपोजर अच्छा होता है। तो पब्लिक सेक्टर बैंक्स क्योंकि बहुत हिस्टोरिकली उनका valuation relative to private sector low रहा है, थोड़ा वो वैल्यूएशन करेक्शन, the gap जो है वो नैरो होगा, तो उसमें भी आपको अच्छी प्रॉफिट बन सकती है। At the same time per capita G D P जो है इंडिया का आज करीबन दो हज़ार तीन सौ डॉलर के लेवल पे है। अगले डिकेड में दो हज़ार तीस बत्तीस तक ये दुगना होते हुए दिख रहा है। तो जैसे दुगना होता है तो सेविंग्स पोटेंशियल भी बढ़ता हुआ है, आदमी कितना खा पी सकता है, राइट। तो इनकम बढ़ती है तो ज़्यादा उसका सेविंग्स की ओर जाता है। तो wealth management side, insurance companies, A M Cs, इनके लिए भी मैं बहुत एक अच्छा फ्यूचर देख रहा हूँ। तो और म्यूचुअल फंड की penetration as a percent of G D P India lowest in the world में है। तो ऐसी हालत में मेरे लिए overall banking and financial services की जो सेक्टर की आउटलुक बहुत बढ़िया दिख रही है, तो वो मेरी टॉप पिक होगी as a portfolio selection. Second pick मैंने अभी उसका जिक्र किया कि इन्वेस्टमेंट साइकिल अभी वापस शुरू हो रहा है प्राइवेट सेक्टर की ओर से। तो ये प्राइवेट सेक्टर साइकिल में जो कैपिटल गुड सप्लायर्स है, सीमेंट कंपनियां हैं, ई पी सी कॉन्ट्रैक्टर्स है, स्टील कंपनियां हैं, इनके लिए भी ऑर्डर बुक बहुत बढ़ते हुए मैं देख रहा हूं। तो overall industrials as a segment मेरे लिए बहुत पॉजिटिव आउटलुक दिख रही है, वो सेकंड सेक्टर होगा। तीसरा सेक्टर जो अच्छी हुई, अगेन वो मैंने पर कैपिटा इनकम की एक्सपेंशन की बात करी, तो जैसे ही इंडिया का population poorest of the poor दस साल पहले तैंतीस प्रतिशत ऑफ our population थे, डिकेड के अंदर ग्यारह परसेंट तक गिरने वाले हैं। तो ये बाईस परसेंट के लोग मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास, और इंडिया को largest middle class in the world हमारी पॉपुलेशन, और चाइना को ओवरटेक करते हुए हम तीन सौ सत्तर मिलियन मिडिल क्लास अभी है। तो उस चीज़ में डिस्क्रिशनरी कंजम्पशन, यानी एक कंजम्पशन को दो तरह से आप स्प्लिट कर सकते हैं। एक बेसिक स्टेपल्स जो कहते हैं, जो होते हैं अपना तेल, अपना टूथपेस्ट, अपना सोप, अपना कंज्यूमर स्टेपल्स, अपने खाने पीने की चीज़, राइट। तो ये कंज्यूमर स्टेपल्स आधा एक पुअर पर्सन के इनकम से आधा उसमें चला जाता है। मगर जैसे ही आपकी इनकम बढ़ती है, आपकी गाड़ी लेने में, घर लेने में, एक्सपेंसिव क्लोथ्स लेने में, छुट्टियां पे जाने में, इसके ऊपर डिस्क्रिशनरी कंजम्पशन पे जो एलोकेशन होता है वो ज़बरदस्त बढ़ता है। तो ये इंडिया के लिए एक बहुत टर्निंग अराउंड पॉइंट है कि doubling of the per capita income से आप tripling of the per capita consumption in terms of discretionary items. तो इसमें तीन सेगमेंट्स uh, है मैं जो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। एक कंज्यूमर ड्यूरेबल्स, जैसे रेफ्रिजरेटर, ए सी, घर के वाली जो अप्लायंसेस होते हैं ना, वो चीज़। दूसरी होती है ऑटो व्हीकल्स में टू व्हीलर्स, कार्स, वो एक चीज़। तीसरी होती है हाउसिंग, क्योंकि आज पच्चीस इयर्स में आप कंपेयर करें, property prices as a percentage of annual income आज लोएस्ट लेवल पे है। That is, it has never been more affordable to buy a house. तो हाउसिंग का एक बूम चल रहा है, तो वो एक कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी के अंदर एक बहुत बड़ा सेगमेंट है जो कि दस बारह इंडस्ट्रीज को बिजनेस देता है। ये घर बनता है तो सीमेंट का डिमांड, स्टील का डिमांड, कॉपर वायर का डिमांड, टाइल्स का डिमांड, सैनिटरी वेयर का डिमांड, पेंट का डिमांड, वुडवर्क का डिमांड, इतने सारे इंडस्ट्रीज को बेनिफिट मिलती है। तो हाउसिंग गवर्नमेंट के लिए भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है। Housing for all, Aadhaar housing का भी ऐलान किया है गवर्नमेंट ने, और क्योंकि ये ऑल्सो बिगेस्ट एम्प्लॉयमेंट जनरेटर है, कंस्ट्रक्शन इस सेक्टर में ही हाईएस्ट एम्प्लॉयमेंट, वो इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो मेरे लिए कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी की rate of growth eighteen to twenty percent per annum में कंज्यूमर ड्यूरेबल्स की ग्रोथ देख रहा हूँ। तो ये मेरे लिए three important to summarise: banking and financial services, industrials और कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी, ये मेरे लिए मल्टी ईयर थीम्स है। और इसमें और एक खास चीज़ मैं बताऊं कि ज़्यादातर पब्लिक सेक्टर बैंक और इंडस्ट्रियल्स और consumer discretionary company mid and small cap क्षेत्र में है।
हम्म, क्या बात है, मतलब ये तो आपने बहुत सारे हिंट्स दे दिए आज रिटेल इन्वेस्टर्स को, हैं, मिड कैप स्मॉल कैप के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और सेक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। एक बात हमने भी पीएसयू बैंक की पीएसयू पीएसयू बैंक्स की करी और पीएसयू बैंक्स में काफ़ी चीज़ों में इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। अब वैल्यूएशन उनकी मुझे लगता है आज भी प्राइवेट बैंक के मुकाबले कम चल रही है, लेकिन फिर भी काफ़ी ग्रोथ हो चुकी है, वैल्यूएशन भी काफ़ी बढ़ चुकी है। अगर मैं एक एग्जांपल के तौर पे एस बी आई की बात करूं तो उसने बहुत बहुत ही ज़बरदस्त जो है वो रन दिखाया है और अपनी मुझे लगता है कि वो ऑल टाइम हाई पे इस समय बैठा हुआ है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का स्टॉक की अगर मैं बात करता हूँ। क्या और भी अभी इसमें मार्जिन बचा है ऊपर की तरफ जाने का, या ये अपनी पीक पे अब जा चुके हैं और वहाँ पे काफ़ी समय तक जो है सेटल रहने वाले हैं?
नहीं, पूरा अभी उनकी जो पोटेंशियल है पब्लिक सेक्टर बैंक्स की वो पूरा डिस्कवर अभी नहीं हुआ है।
क्योंकि अभी भी बात एक एक्सपेक्टेशन पे चल रही है कि कॉर्पोरेट लेंडिंग इतनी बढ़ेगी, इतनी कैपिटल एक्सपेंडिचर आएगी। एक्चुअल रियलिटी में आप देखें ना तो ये नंबर्स जो आएंगे बिजनेस के नंबर्स, वो एक्सपेक्टेशन से बेहतर आ सकते हैं। तो ऑटोमेटिकली आपको मेरे लिए और भी थोड़ा रूम है पब्लिक सेक्टर बैंक्स की वैल्यूएशंस को। देखिए, कभी ये, ये बात समझिए, कभी पब्लिक सेक्टर बैंक की ओवरऑल वैल्यूएशन प्राइवेट सेक्टर का इक्वल नहीं करेगी। ऑलवेज वो एफिशिएंसी का, टर्न अराउंड स्पीड का, क्विक एक्शन लेने का वो डिफरेंस रहेगा, राइट। क्योंकि और एक चीज़ में याद रखिए कि reinvesting the capital in the business private sector banks आसानी से कर सकते हैं, मगर पब्लिक सेक्टर में गवर्नमेंट के लिए डिविडेंड देना एक इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। तो इसलिए उनके लिए एक डिस्काउंट चलता है, क्योंकि वो पैसा गवर्नमेंट को अगर ज़रूरत पड़ती है अपने बैलेंस शीट को मैनेज करने के लिए तो आसानी से वो डिविडेंड पूछ लेते हैं और पैसा उठा लेते हैं। तो उस तरफ वो बैंक के लिए वो अच्छी चीज़ नहीं है ना। तो ये सब एक डिस्काउंट फैक्टर ऑलवेज चलेगा, आप याद रखिए। कभी वो ये गैप को मैं ज़ीरो होते हुए देखते हुए उतना प्रॉफिट मार्जिन है, ये गलती मत कीजिए। गैप नैरो होगा, क्या और भी नैरो हो सकता है? ज़रूर हो सकता है, मगर उसका भी एक लिमिट होगा।
राइट। तो अभी वो लिमिट के हम पास हैं या उस लिमिट से भी काफ़ी दूर चल रहे हैं अभी हम? वो जो लिमिट आपने बताई कि लिमिट ज़रूर होगा।
मैं मैं टॉप पब्लिक सेक्टर बैंक्स में लिमिट के पास है, medium size public sector bank में अभी भी रूम है।
हम्म राइट, क्या बात है। एक हमारी जब टीम रिसर्च कर रही थी तो एक आपके एक स्टेटमेंट है कि इंडिया की जो इन्फ्लेशन है वो रेट्स पे कम और मानसून पे ज़्यादा डिपेंडेंट होती है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट मुझे लगी, तो मैं चाहूँगा आप इसको प्लीज़ एक्सप्लेन करें किस तरीके से आपने बात बताई थी।
देखिए, हमारी सी पी आई जो है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में हर चीज़ का वेटेज होता है, तो हमारी सी पी आई के अंदर अड़तालीस परसेंट फूड का वेटेज है, तो बात उससे ही बनती है। तो फूड माने हमारी क्या है, क्रॉप के ऊपर बनती है ना, तो नेचुरली मानसून अच्छी आती है तो क्रॉप का सप्लाई अच्छा होता है, तो दाम गिरते हैं, तो इन्फ्लेशन गिरता है। वेरएज़ अमेरिका में उनके सी पी आई में बयालीस परसेंट हाउसिंग है, तो housing is a demand driven story, तो उधर you know it is a demand driven economy. हमारी अभी भी एक सप्लाई ड्रिवन इकोनॉमी में चल रही है, तो इसीलिए यहाँ पे मानसून का सबसे बड़ा हाथ है हमारे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने में।
हम्म, हम्म। मतलब मानसून अच्छा हुआ, फसल अच्छी हुई है तो इन्फ्लेशन कंट्रोल में रहेगी। This is this is what you want to say.
ये एब्सोल्युटली absolutely बिल्कुल।
Right right, ग्रेट. एक एक और स्टेटमेंट आपकी हम लोगों ने जो यहाँ पे लिखी है दैट आपका एक मंत्रा रहा है वो ये है कि separate the buying decision from the selling decision. तो इसका क्या मतलब है और कैसे रिटेल इन्वेस्टर्स इसको यूज कर सकते हैं, separating the buying decision from the selling decision?
देखिए, जब आपने एक स्टॉक आपने खरीदा समझिए, और स्टॉक या म्यूचुअल फंड खरीदा, कुछ आपके पास आउटलुक होंगे उसके बारे में कि एक उम्मीद रहेगी, एक एक्सपेक्टेशन रहेगी, राइट, और उस उम्मीद से आप उसको खरीदते हैं। जब वो खरीदते हैं ना, आपका कुछ गोल होना चाहिए। आपको कभी परमानेंटली एक स्टॉक को होल्ड करने की आपको मन में सोच नहीं आनी चाहिए। हर एक स्टॉक, हर एक म्यूचुअल फंड, हर एक इन्वेस्टमेंट डिसीजन का एक मकसद होना चाहिए, एक गोल।
और आपको एग्जिट करना है जब वो गोल रीच होता है। तो एक स्टॉक कंटिन्यूइंग आपके पोर्टफोलियो में है एज एन इंडिविजुअल होल्डिंग, तो वो इसकी चीज़ के कारण है कि आपकी गोल अभी तक आई नहीं है, राइट। वो एक बात आप याद रखिए। तो हर एक स्टॉक का एक बाइंग का टाइम आता है और उस टाइम में आपको उसको बेचने की ज़रूरत है, right. So when I say that the buying decision should be separated from the selling decision, तो अगर आपकी गोल आ चुकी है, राइट, आपके रीजंस फॉर बाइंग थे, मगर अब the goal has been achieved, तो आपको बेचना है, राइट। Now ये भी हो सकता है कि आपकी गोल पहुंची नहीं, मगर अभी दस साल हो गए उस स्टॉक को होल्ड करते हुए, अब आपको आपकी गोल नज़दीक नहीं आ रही है, तो ये सोचना है कि क्या गलत मैंने डिसीजन लिया। तो जो पुराना आपने डिसीजन लिया उसके कारण जो भी थे उसको भूल जाइए। आज अगर उस स्टॉक को आपने बेचा, भले ही लॉस में बेचा, क्या रीडिप्लॉय करने के लिए बेहतर मौका आपको सामने दिख रहे हैं? अगर दिख रहे हैं तो आपको बेचने की जरूरत है। अरे मैंने ये अच्छी कंपनी समझ के मैंने ले लिया तो मैं उसको मैं जिंदगी भर हाथ पकड़ के रखूंगा, ये बहुत गलत चीज़ है। बाइंग का डिसीजन अलग था, तब वक्त डिफरेंट था, तब आपकी सोच डिफरेंट थी, आपकी गोल्स डिफरेंट थी। आज आपकी गोल्स डिफरेंट है, आपके रीजंस डिफरेंट है। तो एक नेगेटिवली परफॉर्म कर रहा हुआ डिसीजन को आप उस नेगेटिविटी से हटकर आप फ्रेशली रिवैल्यूएट करें। तो इसलिए मैं कहूँगा कि हर लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में एवरी थ्री इयर्स आपको रिवैल्यूएट करने की ज़रूरत है। और वो तीन साल के बाद जब रिवैल्यूएट कर रहे हैं, whether that stock made a profit or a loss is irrelevant, क्योंकि अगर आज बेच रहे हैं आप, you are looking at new opportunities, उसके ऊपर आप भरोसा कर रहे हैं। तो जो डिसीजन था बाइंग का, you should not come and cloud your decision to sell. अरे मैंने दस पे लिया, आज छह पे जा रहा है, चालीस चार रुपए का नुकसान है, इसलिए आप न बेच पाते हैं, क्योंकि लॉस रिकग्निशन आपके लिए बहुत मुश्किल होता है। वो डर से आपको हटके वो छह रुपए का आज इस्तेमाल आप एक फ्रेश स्टॉक पे करेंगे, और अगर उम्मीद आपकी अच्छी है तो ब्रूथलेसली ब्लाइंडली आप वो लॉस को बुक करें और वो फ्रेश इन्वेस्टमेंट को ले ले। तो old decision of buying should not come and affect your new decision of selling, right. तो because you are selling, because आपको मौका और बेहतर सामने दिख रहा है फॉर फ्यूचर स्टॉक अप्रिसिएशन और वेल्थ क्रिएशन। तो यही मेरी थिंग है कि हर बार कि मैंने देखा है बहुत से इन्वेस्टर्स को लॉस रिकग्नाइज नहीं करते हैं, वो गोदरेज कबर्ड में जाके लॉस मेकिंग स्टॉक को अंदर रखते हैं और खाली वो प्रॉफिट मेकिंग स्टॉक से उसके बेचते हैं और उसके बाद वो स्टॉक और दुगना हो जाता है, क्योंकि वो पुराना जो डिसीजन है वो उनके मन में वेताल की तरह हावी है।
बिल्कुल।
राइट राइट, और बहुत सही आपने बात बोली है।
तो वही मेरी <laughs>
राइट, मतलब जब आप सेल कर रहे हो तो आप अपने बाइंग डिसीजन को बिल्कुल अलग कर दीजिए, और अगर आपको लॉस बुक करना पड़ रहा है तो डरिए मत, वो लॉस बुक करके आपके पास अपॉर्चुनिटी अच्छी जो है वो बन सकती है। ऑब्वियसली वो सोची समझी अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि आप एक और लॉस मेकिंग कंपनी के अंदर जो है वो इन्वेस्ट कर दें। ग्रेट, क्योंकि आप फंड मैनेजिंग करते हैं, म्यूचुअल फंड्स वगैरह सब मैनेज करते हैं, तो एक एक बड़ी इंटरेस्टिंग एक Uh, हमारे पास एक रिसर्च है कि ज़्यादातर फंड मैनेजर्स जो हैं वो सिमिलर होल्डिंग्स रखते हैं अपने फंड्स के अंदर, और ऐसा कहा जाता है कि fund managers can afford to fail together but they can not afford to fail alone. तो इस पर क्या थॉट है और ऐसा वो क्यों सोचते हैं? क्या एक कॉन्ट्रा व्यू लेने में, एक इंडस्ट्री से अलग हट के चलने में थोड़ा सा डर रहता है कि इन्वेस्टर्स का बैकलैश आएगा, या कोई और कारण है इसके पीछे?
नहीं, इसके पीछे दो दो कारण एटलीस्ट है, तीसरी भी है, मैं दो पहले बता देता हूँ। पहली चीज़ है कि एक फंड मैनेजर का अप्रेजल कैसे होता है। एंड ऑफ the day वो अपना काम अच्छा करे तो उसके बॉस उसको रिकग्नाइज करे, उसको बोनस और ये अच्छा दे ना। तो हर फंड मैनेजर की अप्रेजल होती है कि एक बेंचमार्क जो है उसको आप बीट करें, राइट।
राइट,
अब इंडस्ट्रीज में है दस बारह बेंचमार्क, सबके सब फंड मैनेजर को वही बेंचमार्क ट्रैक करने हैं। अगर आप बेंचमार्क को बीट करने की कोशिश कर रहे हैं तो आपकी पोर्टफोलियो में ज़्यादातर बेंचमार्क स्टॉक्स होके थोड़ा बहुत ही आप वेरिएशन कर सकते हैं, क्योंकि बहुत बड़ा रिस्क बेंचमार्क के खिलाफ आपने ले लिया तो आपका फ्यूचर एकदम ब्राइट या एकदम <laughs> you know गहरा होता है।
dark हो सकता है।
तो ये risk fund managers are meant not to take. इसलिए सेबी भी uh, वही पूछती है बार बार कि बेंचमार्क के खिलाफ परफॉर्मेंस, बेंचमार्क के खिलाफ परफॉर्मेंस, because और एक इसमें चीज़ है कि that benchmark he communicate होता है ऑफर डॉक्यूमेंट के जरिए इन्वेस्टर्स को कि ये फंड मैनेजर की कोशिश बेंचमार्क को बीट करना होगा, समझ रहे हैं आप। तो इन्वेस्टर को भी हम मैसेजिंग यही दे रहे हैं कि ये फंड इस बेंचमार्क के खिलाफ परफॉर्म करके उसको बीट करने की कोशिश करेगी। तो फंड अल्टीमेटली क्योंकि कुछ गिने चुने बेंचमार्क ही है, सभी फंड मैनेजर्स वही बेंचमार्क को ट्रैक कर रहे हैं, इसलिए पोर्टफोलियो में अलाइनमेंट आ जाती है, नंबर वन। नंबर टू, इसके ऊपर अगर सभी फंड मैनेजर ने बेंचमार्क को बीट किया तो एक और दूसरे में फर्क कैसी आएगी, राइट। तो इसके लिए होता है क्वार्टाइल परफॉर्मेंस, यानी आप लार्ज कैप फंड लीजिए, इंडस्ट्री में चालीस लार्ज कैप फंड है, उसके अंदर आपकी परफॉर्मेंस कैसी रही है, ये होती है next level of appraisal of a fund manager. यानी आप इंडस्ट्री की एवरेज से बेहतर हो, यानी आप टॉप क्वार्टर टॉप हाफ में हो, तो उसको चार क्वार्टर्स में डिवाइड करते हैं industry normally, quartile one two three four, यानी top twenty five percent, next twenty five, next twenty five, next twenty five. तो फंड मैनेजर के लिए इंसेंटिव होता है कि आप अपने कॉम्पिटिटर्स से बेहतर करो from a quartile perspective, right. अब बात बनती है कि मैं कैसे बेटर करूंगा अगर मैं कॉपी करने वाला हूं, जो क्वेश्चन आपने पूछा। मगर क्या होता है कि फंड मैनेजर्स को, हर फंड मैनेजर क्योंकि सभी मंथली डिस्क्लोजर करती है पोर्टफोलियो में, राइट, आपको पता होता है कि आपके कॉम्पिटिटर ने कौन से स्टॉक लेके पिछले महीने किसने अच्छा परफॉर्मेंस दिया।
तो नेचुरली अगर उसके पोर्टफोलियो में एक स्टॉक आता है जो आपके पोर्टफोलियो में नहीं है, तो आप उसके बारे में ज़्यादा रिसर्च करते हैं, क्या हुआ कि ये स्टॉक चला जो मेरे कन में सामने नहीं आया, मेरे आंखों के मेरे रिसर्च के सामने आया, और फिर उसको स्टडी करते हैं और आपको भी वो लॉजिक समझ आता है तो आप ही जाके उसको खरीदते हैं। तो इंडस्ट्री का ओपननेस जो है इन टर्म्स ऑफ डिस्क्लोजर, ये कंट्रीब्यूट करता है कि क्योंकि अगर वो स्टॉक मैंने नहीं खरीदा और अगले महीने भी चला तो मैं पीछे चला जाऊंगा क्वार्टाइल पीयर लेवल कंपैरिजन में। तो एक पीयर लेवल में मेरे को आउट परफॉर्म करना है तो एटलीस्ट मेरे को इंश्योर करना है मैं पीयर के इक्वल हूं, उसके बाद आउट परफॉर्मेंस की बात करेंगे ना।
हम्म।
तो ये सेकंड चीज़ है, क्योंकि हमारी ओपन इंडस्ट्री है, डिस्क्लोजर बहुत होती है।
हम्म।
वो तीसरी तीसरी बात क्या बताता हूँ मैं, तीसरी बात है कि फंड मैनेजर्स ना एक तरफ अपनी ओन रिसर्च होता है, ईच फंड हाउस के पास एनालिस्ट होते हैं, दूसरी तरफ स्टॉक ब्रोकर्स जो होते हैं मार्केट में वो सेल साइड रिसर्च कहते हैं। तो एएमसीज करते हैं उसको बाय साइड, जो हम खरीद रहे हैं। सेल साइड यानी एक J P Morgan, Goldman Sachs, you know, ऐसे हमारे डोमेस्टिक भी ऐसे स्टॉक ब्रोकर्स बहुत है, वो स्टडी करते हैं सेक्टर्स को और वो पेश करते हैं फंड मैनेजर्स को कि ये हमें अच्छी लगती है, ये कंपनी इस सेक्टर में ये कंपनी अच्छी लगती है। तो पूरे फंड मैनेजर को वहाँ बुला के वो एक प्रेजेंटेशन करते हैं। अगर वो प्रेजेंटेशन से कन्विंस हो गए तो क्यों ना जाके वो स्टॉक खरीदें। तो नेचुरली ब्रोकर्स लोग भी अपने सभी फंड मैनेजर्स को वो सेम रिसर्च का रिजल्ट पेश करते हैं। तो अगर रिसर्च बहुत स्ट्रांग होता है तो it requires very conviction not to buy that stock, क्योंकि पेश कर रहे हैं, आप जो भी क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं उधर पूछ रहे हैं। तो एक क्या होता है कि इंफॉर्मेशन डिसेमिनेशन हमारे इंडस्ट्री में इतना ईजी हो गया है और ट्रांसपेरेंट इंडस्ट्री है, तो ज़्यादातर ये ओवरलैप बिटवीन पोर्टफोलियोज आ जाती है फॉर these other reasons. पर इसमें मैं कहूँगा कि ये गलत चीज़ नहीं है, because Ultimately एक इन्वेस्टर को भी, राइट, मैं कहूँगा कि आप लेस फोकस फंड मैनेजर और चूज के ऊपर दीजिए, ज़्यादा फोकस असेट एलोकेशन अपनी गोल्स के ऊपर दीजिए ना।
hmm. हम्म।
तो अगर ज़्यादा फर्क नहीं आ रहा है ये अच्छी बात है, क्योंकि then आपकी आपने गलत डिसीजन का भी असर डाउन टाइम डाउन साइड कम होगा ना।
हम्म। हम्म, राइट राइट राइट। एक बात तो सर मुझे समझ आई है कि फोमो is universal, चाहे एक रिटेल इन्वेस्टर हो या फंड मैनेजर हो, FOMO is universal, right?
<laughs> Yes yes.
Okay. एक सर फंड से रिलेटेड और क्वेश्चन है। हम लोग जब फंड्स को एनालाइज कर रहे होते हैं तो हम दो तीन चीज़ें देखते हैं, जिसमें से एक होता है ए यू एम देखते हैं, एक फंड मैनेजर की बात देखते हैं। लेकिन अभी रिसेंटली मिंट का एक आर्टिकल आया था, उसमें उन्होंने बताया कि जो कम ए यू एम वाले फंड्स होते हैं वो जनरली इंडेक्स को या अपने बेंचमार्क को बहुत अच्छे तरीके से जो है बीट कर पाते हैं, और जो बड़े वाले जो बड़े ए यू एम वाले जो फंड्स होते हैं वो बीट कर पाते हैं तो बहुत कम मार्जिन से बीट कर पाते हैं और कई बार बीट भी नहीं कर पाते हैं। तो क्या ए यू एम का रोल अब बहुत बड़ा होता जा रहा है? क्या हम फंड मैनेजर के रोल को दरकिनार करते हुए ए यू एम के रोल पे ज़्यादा फोकस करें कि बहुत बड़ा ए यू एम हो गया इस फंड का तो इस समय दूर रहना चाहिए क्योंकि शायद ये उतने ही हमें बेंचमार्क से जो है एक्स्ट्रा रिटर्न नहीं दे पाएगा, या ये बस बाई चांस की बात है कि एक पर्टिकुलर पीरियड में ये रहा जिस पीरियड के लिए मिंट ने रिसर्च किया था?
ये सेकंड जो चीज़ आप कह रहे हैं, मैं ये बहुत गलत चीज़ है कि आप ए यू एम के तौर पर जाइए, ये आपको नहीं करना चाहिए। मैं क्यों कह रहा हूँ ये कि ये शॉर्ट टर्म की बात होती है, और क्या होता है ना, ये स्मॉल फंड्स जो बात कर रहे हैं आप, वो रिसेंटली लॉन्च हुए फंड्स है, इसलिए स्मॉल्स है। यानी एक लार्ज फंड का दस बीस साल से मार्केट में है, उसकी एक पोर्टफोलियो बन चुकी है। अगर उसको एक नई अपॉर्चुनिटी मार्केट में दिख रही है तो उसको किसी स्टॉक को बेचकर कैश क्रिएट करके उस स्टॉक को करने की ज़रूरत होती है, मगर उसको कॉन्फिडेंस अपने पुराने होल्डिंग पर भी है, तो नई अपॉर्चुनिटी ग्रैब करने के लिए उसको फ्रेश एलोकेशन इन्वेस्टर से आ रहा हो तो आसानी से हो सकता है, अगर उतना नहीं आ रहा हो तो उसको बेच के करना पड़ता है। वेरास अ स्मॉल फंड, क्योंकि वो रिलेटिवली न्यू फंड रही, उसके बाद पूरा कैश का भंडार पड़ा था, तो आज की जो मौके उसको सामने दिख रहे हैं वो बिना खुल के उसको खरीद सकता है। ये एक, मगर जैसे ही वो फंड और टाइम होता है और वो भी थोड़ा लार्ज हो जाता है, उसको भी सेम प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि रिसेंटली जो एफ I S ने बेचा था अक्टूबर टू जून और जो करेक्शन उसके कारण आई, एक मौका बना था बहुत से स्टॉक्स खरीदने का, और जो फंड्स उस टाइम में लॉन्च हुए या उसके पहले एक साल के पहले लॉन्च हुए, उनके पास बहुत लिक्विड कैश रही थी इसमें इन्वेस्ट करने के लिए। तो ये टाइमिंग की बात है, ये पॉइंट टू पॉइंट के, क्यों अभी हम एक एफ I S selling के बाद एक राइज की स्टोरी में है, तो एफ I S selling के वक्त में किसी ने भी कुछ स्टॉक खरीदा उसका भी फायदा ही दिख रहा है। तो इनका पोर्टफोलियो में ज़्यादातर वो नए स्टॉक्स उस टाइम में खरीदा हुआ था, वेरास एक ओल्डर फंड के लिए पुराने टाइम से एक स्टॉक को उन्होंने सात सौ भी खरीदा होगा, अभी उसको दो सौ भी, भी खरीदा होगा, मगर इसका पूरा दो सौ में ही खरीदा हुआ है क्योंकि उसकी पैसा अभी उसके हाथ में आए। तो ये एक पॉइंट टू पॉइंट इस मार्केट की स्थिति और हालत का रिजल्ट है, ये लॉन्गर टर्म में जस्टिफाइड नहीं है। मैंने स्टडी किया है ओवर ट्वेंटी ईयर्स कि small funds versus big funds, ऐसा फंड का साइज का मेरे को कोई डिस्टिंक्ट एडवांटेज नहीं दिख रहा है। तो ऐसी मिंट की जो आर्टिकल थी मैंने भी पढ़ी उसको, ये एक इस, इस, इस पॉइंट इन टाइम में वो बात है। तो इसके पीछे और एक फाइनल लाइन में कहूँगा, जैसे हम इन्वेस्टर्स से कहते हैं don't go by past performance in judging a fund ना, वैसे ही चीज है। जस्ट because ये past performance of small size funds recently अच्छी रही है, उसको डिसीजन लेके आप फ्यूचर के स्मॉल फंड्स में निवेश मत कीजिए। सेम रूल, जो पास्ट में हुआ है ये गारंटी नहीं है कि फ्यूचर में रिपीट होगा। यही फंड परफॉर्मेंस की भी बात है और यही साइज की भी बात है। तो मैं बिल्कुल फंड साइज का मैं समझूंगा कि आप उसको बिल्कुल हटा दीजिए।
सर इसमें तो क्या कोई लिमिट भी नहीं है? जैसे अब किसी फंड की ए यू एम मैं बोलता हूँ तीस हज़ार करोड़ पहुँच गई है या आने वाले टाइम में पचास हज़ार करोड़ भी अचीव करेगा, तो तब भी हमें कोई डरने की जरूरत नहीं है, कंप्लीटली हम उस फैक्टर को हटा सकते हैं, या कोई एक लिमिट लगा के चले माइंड में कि यार ये तो अब डेंजरस लेवल हो गया है कि अब इस फंड के लिए मुश्किल हो जाएगा।
मैं खाली यही कहूँगा कि आपको स्मॉल कैप में फंड साइज इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि बहुत लार्ज फंड है तो उतने स्टॉक ढूंढना स्मॉल कैप क्षेत्र में, पोर्टफोलियो में भी दो सौ, डेढ़ सौ, दो सौ स्टॉक्स की ओर जानी पड़ेगी अगर तीस हज़ार करोड़ का स्मॉल कैप फंड हुआ। मगर लार्ज कैप और फ्लेक्सी कैप क्षेत्र में ना इनफ लिक्विडिटी है मार्केट में कि तीस हज़ार करोड़ वाली फंड भी अपना अच्छा डिप्लॉयमेंट कर सकती है। तो मैं कहूँगा कि आप large cap, large and mid cap, flexi cap ऐसे क्षेत्र में फंड साइज की फिक्र ना करें, मगर प्योर स्मॉल कैप और प्योर मिड कैप में अगर देखें तो थोड़ा उधर असर आ सकता है, क्योंकि उधर स्टॉक्स की लिक्विडिटी है, you know एक वाइडर पोर्टफोलियो अननेसेसरी लेना पड़ेगा आपको फंड साइज के कारण, तो वहाँ पे तो शायद आप थोड़ा ध्यान दे सकते हैं कि बहुत लार्ज साइज फंड्स में ना जाएं। तो स्मॉल कैप में कहूँ मैं कहूँ कि दस हज़ार करोड़ से ज़्यादा वाला स्मॉल कैप फंड या पच्चीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा वाला मिड कैप फंड से थोड़ा मे बी आप थोड़ा दूर रहिए, क्योंकि उतना ज़्यादा पैसा उस क्षेत्र में लगा के अच्छा परफॉर्मेंस दिलवाना भी थोड़ा एक मुश्किल, बहुत मुश्किल होगा।
राइट, चैलेंज,
बट ऐसे एक्सेप्शंस होते हैं सभी जगह, ऐसे नहीं कि वो नहीं कर पाएगा, मगर मुश्किल है चीज़। तो साइज की बात करें तो वही मैं कहूँगा।
राइट, राइट। अब एक हमारा मेरा फेवरेट क्वेश्चन है ये पर्सनली। हम सर जब भी stock market को देखते हैं, हम आपने भी बताया कि नॉमिनल जी डी पी ग्रोथ जितना रिटर्न रहेगा ही रहेगा, और हम देख भी रहे हैं सर इंडेक्स का, अगर हम आज भी हम टी आर आई निकाल के देखते हैं तो वो तेरह चौदह परसेंट के आसपास है। अगर मैं दो हज़ार से भी देखने की कोशिश करता हूँ तो किसी भी म्यूचुअल फंड को उठाते हैं, मैक्सिमम म्यूचुअल फंड की बढ़िया स्कीम्स जो रही हैं सब ने बीस बीस परसेंट सत्रह सत्रह परसेंट का रिटर्न जो है निकाल के दिया है। फिर भी जब हम रिटेल इन्वेस्टर से बात करते हैं बोलता है मेरा तो पैसा बना ही नहीं है stock market में, राइट। और हम जब म्यूचुअल फंड्स के वेबसाइट्स विजिट करते हैं या कोई भी ऐसी वेबसाइट विजिट करते हैं, वहाँ देखते हैं इतना बढ़िया बढ़िया रिटर्न बन रहा है, इंडेक्स ने रिटर्न दिया है, पी एम एस ने रिटर्न दिया है, लेकिन रिटेल इन्वेस्टर, ये रिटेल इन्वेस्टर के साथ ऐसा क्या प्रॉब्लम है, वो ऐसा क्या गलत कर रहा है कि ज़्यादातर लोगों से जब हम मिलते हैं और बात करते हैं तो बोलते हैं मेरा पैसा नहीं बन पाया stock market में।
इसके तीन कारण हैं आगे, <laughs> मैं सबके लिए तीन तीन बता रहा हूँ आपको। <laughs> एक कारण है कि म्यूचुअल फंड निवेशक पास्ट परफॉर्मेंस को सबसे ज़्यादा अहमियत देता है। तो समझिए कि आपके पास तीन फंड है, एक ने पच्चीस परसेंट रिटर्न दिया पिछले तीन साल में, दूसरे ने बीस परसेंट दिया और एक ने दस परसेंट दिया। तो जो पच्चीस परसेंट वाला रिटर्न में ही आप ज़्यादा पैसा डालेंगे, ये ह्यूमन मेंटालिटी है ऑफ this. तो नेचुरली जिसका ऑलरेडी पच्चीस परसेंट हो गया हो, उसका naturally law of mean reversion से कम होना ही है, back down to the average of nominal G D P. और जिसका दस परसेंट है शायद उसके पास अपॉर्चुनिटी है कि मैं अभी नॉमिनल जी डी पी से कैचअप करूँ। तो आप कॉन्स्टेंटली हाईएस्ट रिटर्न वाले फंड्स में ही पैसा डालते हैं और फिर एक्सपेक्ट करते हैं हाईएस्ट रिटर्न्स। वो it's a law of averages और लॉ ऑफ मीन रिवर्शन जो कहते हैं, उससे नामुमकिन है। तो फर्स्ट आपकी सोच में से आप पूरा पैसा खाली बेस्ट रिटर्न फंड में न लगाएं, राइट। आप एक लॉन्ग टर्म ट्रैक रिकॉर्ड देके आप स्प्रेड करिए अपना रिस्क को, that's number one. Number two बात ये होती है कि ये रिटर्न के पीछे कारण होते हैं, माने इतना फासला क्यों? एक फंड ने दस परसेंट दिया तो दूसरी ने पच्चीस परसेंट दिया, सेम कैटेगरी के अंदर, सेम टाइम फ्रेम के अंदर, क्योंकि उसने एक सिक्लिकल कॉल लिया था जिसके कारण उसका रिटर्न बहुत बड़ा बना, इसने वो सिक्लिकल कॉल नहीं लिया था, बस।
हम्म। सर ये सिक्लिकल कॉल को एक बार प्लीज एक्सप्लेन करिएगा थोड़ा सा।
तो सिक्लिकल सिक्लिकल कॉल माने इंफ्रास्ट्रक्चर समझे।
हाँ जी।
इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में क्या होता है कि कैपेसिटी क्रिएशन होता है ना देश में, तो कैपेसिटी बढ़ती है तो क्या होता है कि जो अपने कैपेसिटी यूटिलाइजेशन गिर जाती है देश में। देखिए आज हीरो होंडा या टी वी एस मोटर्स ऐसे बात करें लाइक से, सपोज आज हंड्रेड थाउजेंड व्हीकल्स का डिमांड है और इंडस्ट्री आज let's say eighty thousand पे सेल कर रहे हैं, अरे बीस परसेंट का एक्सेस कैपेसिटी है, मगर हर साल दस परसेंट ग्रो हो रहा है। तो क्या होता है, ये दोनों कंपनियां होती है कि मेरे को तीन साल के बाद शायद मोटरसाइकिल नहीं रहेंगे बेचने के लिए, तो एक फ्रेश कैपेसिटी फिर पचास हज़ार साइकिल की जोड़ देता है। तो क्या होता है कि उसके दो साल के बाद कैपेसिटी डिमांड अस्सी हज़ार से एक लाख पहुंच चुकी है, मगर उसकी कैपेसिटी डेढ़ लाख हो गई है, तो उसका कैपेसिटी एटी परसेंट से आज सिक्सटी फाइव परसेंट गिर गया, because eighty over hundred versus hundred over one fifty, correct.
Right.
तो नेचुरली डिमांड सप्लाई के कारण दाम गिरने लगते हैं, क्योंकि अगर कैपेसिटी एक्सेस है तो मोटरसाइकिल के दाम गिरेंगे या उतने नहीं बढ़ेंगे जितनी उम्मीद है, नेचुरली उनकी प्रॉफिट गिरेगी। तो ये सिक्लिकल सेक्टर में क्या होता है, capacity keeps adding in stages in bulk, but demand grows linearly. तो ये एक डिमांड सप्लाई का जो गैप आता है, कुछ सेक्टर में इसका इंपैक्ट बहुत हाई होता है, जिस सेक्टर में फिक्स्ड कॉस्ट बहुत हाई होते हैं और इंटरेस्ट कॉस्ट बहुत हाई होते हैं, क्योंकि वो फिक्स्ड होते हैं, राइट। तो समझिए कि दस रुपये का सेल बन रहा है, मेरा चार रुपये का कॉस्ट है, फिक्स कॉस्ट, यानी डिप्रिसिएशन, इंटरेस्ट, सैलरीज, ये सब फिक्स्ड है, आप बदल नहीं सकते।
हम्म। हम्म।
मेरा सेल्स कमीशन ये तो वेरिएबल है, सेल्स होता है तो कमीशन देंगे, नहीं तो नहीं होंगे। तो छः रुपये का प्रॉफिट बना, मगर कल अगर आपको क्या हुआ कि दस परसेंट की गिरावट आई सेल्स में, यानी हंड्रेड सेल्स नाइन्टी हो गया, मगर कॉस्ट आपका फोर्टी का फोर्टी रहा, तो प्रॉफिट आपकी सिक्सटी से फिफ्टी गिर गई, which means for a ten percent drop in sales आपका ट्वेल्व परसेंट ड्रॉप हुआ प्रॉफिट,
हम्म। hmm. हम्म।
करेक्ट। सेम वे इसके हाई के ऊपर देखिए, हंड्रेड से हंड्रेड टेन गया तो आपकी प्रॉफिट हो गई seventy over sixty, seventy over sixty hundred thirty percent increase in profit.
hmm.
तो सिक्लिकल इंडस्ट्रीज जो होते हैं, जैसे some consumer discretionary, auto, infrastructure, वहाँ पे एक टाइम होता है कि बहुत बढ़िया रिटर्न आता है क्योंकि कैपेसिटी की कमी है देश में, तो सबके सब demand is higher than supply, तो price is decided by the manufacturer.
हम्म।
तो सिक्लिकल इंडस्ट्रीज जो होते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर जरा, वहाँ पे उतार चढ़ाव बहुत होता है।
राइट।
तो जब आता है रिटर्न तो एकदम भांडा फोड़ के आता है, छप्पड़ फाड़ के, और गिरता है तो एकदम से चढ़िया निकल जाती है।
हम्म। हम्म।
तो ये साइकिल को पकड़ना, हर एक पोर्टफोलियो मैनेजर, सिक्लिकल फंड्स तो अलग की बात है, इवन डाइवर्सिफाइड फंड्स में फंड मैनेजर्स ये साइकिल को रीड करके अपने कंपटीशन को बीट करने के लिए ये सिक्लिकल कॉल्स लेते हैं। इसके लिए उनके परफॉर्मेंस एक पीरियड में बहुत बढ़िया दिखता है, इसलिए फासला होता है between two large cap funds और टू फ्लेक्सी कैप फंड्स, इतना डिफरेंस आता है because उसने एक बहुत बड़ा aggressive high risk cyclical call लिया था और वो पे ऑफ हो गई। अब आप एंटर कर रहे हैं उस फंड में जब उसको पे ऑफ हो गया। अब सिक्लिकल का बात क्या है, जो ऊपर गया उसको नीचे आना है,
हम्म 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 राइट।
राइट। तो automatically law of mean reversion की बात जो करी वो होती है कि वो साइकिल जो उसका साइकिल चला उसके बाद वो गिरेगा, बट फंड मैनेजर जितनी आसानी से उसको पकड़ नहीं पाते हैं ना, क्योंकि उस साइक्लिकल से निकलना है at that time, right time, it's very hard to time it.
हम्म
तो थोड़ा उसमें डिले होता है by the time other fund manager catches up, correct.
hmm
तो ये पास्ट परफॉर्मेंस पे डिपेंड करने के लिए प्रॉब्लम ये होती है कि आपने फंड को प्रीवियस साइकिल के हाई पे पकड़ा, देखा बहुत बढ़िया रिटर्न है, आपने इसको इनमें निवेश कर दिया, पर उसका रिटर्न तो कम होना ही है, वो सेकंड बात है।
हम्म
तीसरी बात जो रिटेल इन्वेस्टर चूक जाते हैं इसमें कि चर्निंग ऑफ the portfolio.
हम्म
वो एक फंड को दो साल तीन साल की टाइम देते हैं, क्योंकि उन्होंने पच्चीस परसेंट का रिटर्न पे उसको एंटर किया था, उसका उम्मीद है कि अगले तीन साल में पच्चीस देगी। अगर उसने नहीं दिया पच्चीस, तीन साल वेट करके वो निकल जाते हैं उस फंड से, जबकि वो फंड के गिरने के बाद अब वापस उठने का वक्त है।
राइट राइट।
तो वो कॉन्स्टेंटली चर्न करते रहते हैं पोर्टफोलियो, तो हर फंड से वो राइट टाइम में you know wrong time में एंटर करते हैं और रॉन्ग टाइम में एग्जिट करते हैं। तो ये कॉन्स्टेंटली पोर्टफोलियो की जो चर्निंग करते हैं, इसके कारण ही वो अपना एक कंसिस्टेंट लॉन्ग टर्म कंपाउंडिंग का उनका एडवांटेज उनको नहीं मिलता है। तो ये हॉट बटन अप्रोच मैं कहूँगा। और उसका क्या उपाय है, क्या सोल्यूशन है? सोल्यूशन यही है कि आप रिसर्च बहुत करें पहले निवेश करते वक्त, मगर उसके बाद हर फंड मैनेजर को at least five to ten years का टाइम दे, नंबर वन। नंबर टू, आप हर निवेश के पीछे एक गोल रखिए मन में, ताकि जब भी वो गोल अचीव हो जाए आप उस गोल को फुलफिल करने के लिए पैसा निकाल दे। तब आपको पेपर प्रॉफिट कैश प्रॉफिट में बदलते हुए एक गाड़ी खरीदा, एक छुट्टी पे गए, या बीवी को कुछ हार पहना दिया आपने, वो एक conversion of that in real terms आपको करने की जरूरत है।
हम्म
खाली पेपर में एन ए वी देखते बढ़ते बढ़ते इतना गिरता गिरता गिरेंगे। तो liquidating your money from the market when the goal is reached, और उसके पहला गोल रखना जरूरी है ना। अगर गोल रखा ही नहीं तो गोल पे कैसे लिक्विडेट करेंगे? तो having a goal for every investment, then आप जरूर at the right time profit booking करेंगे, आप वो फील भी करेंगे आपका मार्केट का जो एक रिटर्न था वो आपके हाथ में कैश के जरिए आप उसको उम्मीद अपनी you know what you call feel कर सकते हैं, आपने uh, महसूस भी कर सकते हैं कि मेरे को पैसा बना।
हम्म हम्म
तो मैं वही कहूँगा कि ये अप्रोच ही you know इस चीज़ का कारण है कि पास्ट परफॉर्मेंस, अगेन वो ये एडवर्टाइजमेंट में हम लिखते हैं, पर एक्चुअली ये एक्चुअली बहुत एक रिंगिंग ट्रू स्टेटमेंट है।
हम्म हम्म हम्म। सर आपने दो कारण बताए, मैं दो कारण
तो आप कॉन्ट्रा क्वेश्चन मत पूछिए मुझसे, कॉन्ट्रा क्वेश्चन मत पूछिए कि वर्स्ट परफॉर्मिंग फंड में हर बार निवेश करना चाहिए ताकि ऑलवेज वो बढ़ जाएगा।
हम्म हम्म। सर मैं मैं दो कारण समझ पाया। आपने एक बताया कि entering on the basis of past performance, right, और एक आपने बताया चर्निंग the portfolio.
करेक्ट।
मैं सेकंड वाला मिस कर गया या हम स्किप कर गए इसको, सेकंड वाले कारण को?
नहीं नहीं, मैं ये कह रहा था कि सेकंड कारण था आप एक फंड की परफॉर्मेंस में आते हैं, सेकंड वो मार्केट की हाइस पे आते हैं, because cyclical के कारण मार्केट हाई पे पहुंचती है एक सेगमेंट में।
हम्म
वो सेकंड था साइक्लिकल का हाई। तीसरा था चर्न के कारण, जो चर्न में मैंने बताया कि आप डिसअपॉइंट हो जाते हैं, नाराज हो जाते हैं और निकल दे निकलते हैं पैसा, तब आप वापस निवेश कहाँ पे करते हैं जिसने अच्छा रिटर्न ऑलरेडी दिया वो।
राइट, चर्निंग, राइट,
तो ये बात है कि जिसका ऑलरेडी रिटर्न बन गया वो उसकी चांसेस ऑफ फ्यूचर में भी अच्छा रिटर्न बनना कम है, जिसका नहीं बना हुआ उसका ही you know chances of अच्छा रिटर्न बनना आगे है। पर आप एग्जैक्टली रॉन्ग टाइम बाइंग और रॉन्ग टाइम सेलिंग दोनों कर रहे हैं,
राइट right sir एक एक कंफ्यूज एक एक confusion, last confusion retail investor की वो ये है, आपने बताया कि गोल बनाए, तो कई हमारे रिटेल इन्वेस्टर्स ऐसे भी हो सकते हैं जिनकी एक्टिव इनकम भी अच्छी है and and they don't need fund for next ten to fifteen years and you know they are able to enjoy everything.
चर्निंग।
जो आप बता रहे थे कि बीवी को हार दीजिए, घूमने जाइए, गाड़ी लीजिए, तो वो अपने एक्टिव इनकम से सारी चीज़ें कर पा रहे हैं and they have you know very clear cut way कि मेरे पास तो भी इतना पैसा आता रहेगा, मुझे कोई इस पैसे की जरूरत नहीं। तो उसे कितना मतलब उस पर किस तरह से वो गोल सेटिंग करें, अगर आप गाइड कर पाएँ थोड़ा सा इस, इस इसके इसके लिए तो।
देखिए, ऐसे कोई व्यक्ति नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर आप समझते कि मेरी ज़िंदगी के लिए मेरे पास काफ़ी पैसा है, तो आपके पोते की ज़िंदगी के लिए आप सेव करेंगे ना, आपके पास एक लेगेसी भी आप सेट करेंगे ना।
हम्म
ऐसे कैसे हो सकता है कि मैं अपना ऐश और आराम से मेरे पैसे को पूरे उड़ा के जाऊंगा और फिर आने वाली पीढ़ियों के लिए कुछ नहीं रखूंगा? ये थोड़ी बात होती है। तो एक even at age of sixty और सेवेंटी आप अपने ग्रैंड चिल्ड्रन के लिए एक कॉर्पस उनकी लाइफ के लिए करने की तो गोल रख सकते हैं। ऐसा नहीं बिना गोल के कोई हो सकता है, वो एक चीज़ है। सेकंड ये होती है कि हर व्यक्ति का एक टाइम भी होता है, शायद रेंटल इनकम में नहीं होगा, क्योंकि आप जब तक आप जिंदा है आपकी प्रॉपर्टी आपके पास है, आपको रेंटल इनकम आते रहेगा।
राइट
मगर एक सैलरीड या बिजनेस का भी एक टाइम फ्रेम होता है, उसके बाद उसकी अर्निंग्स कम होगी, उस पीरियड के लिए भी आपको प्लान करना है। आप सोचिए कि एक सैलरीड एम्प्लॉय साठ साल के टाइम में काम खत्म करता है, एक बिजनेसमैन शायद सेवेंटी ईयर्स तक अपना बिजनेस भी चलाएगा, मगर आजकल की एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी सेवेंटी five से ज़्यादा है, तो बिजनेसमैन ऐसे लोग एटी फाइव नाइन्टी तक जिएंगे। तो एक वो चीज़ होती है जब आपकी इनकम जो आज आपको धंधे से या अपनी नौकरी से मिल रही है वो इनकम ड्रॉप हो जाए, मगर आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ ड्रॉप नहीं होनी चाहिए। तो आपको एक कॉर्पस बिल्ड करके उसमें से आप पैसा निकालते आपकी ज़िंदगी की क्वालिटी को मेंटेन करना चाहिए ना, वो एक गोल हो सकता है, राइट।
हम्म राइट राइट
तो फर्स्ट फर्स्ट is आपकी पीढ़ियों के लिए कुछ कॉर्पस रखना। सेकंड, आप ही की इनकम। और थर्ड चीज़ ये होता है कि इंश्योरेंस, कि मेडिकल प्रॉब्लम्स आते हैं ना, तो एक टाइम के बाद इंश्योरेंस भी आपको इंश्योर नहीं करेगा, तो आपकी मेडिकल एक्सपेंसेस के लिए भी आपको पैसा रखना होगा। Eighty how many insurance companies आपको इंश्योरेंस देगी अपनी मेडिकल, तो अनएक्सपेक्टेड सिचुएशंस के लिए भी एक कॉर्पस आपको बिल्ड करने की ज़रूरत है। या फिर ये भी समझिए कि आप अपने बेटे आज अच्छी एक नौकरी में है, इसलिए आप उसके बारे में फिक्र नहीं कर रहे हैं, उसको उसका एक्सीडेंट हो गया और उसकी फैमिली के लिए इनकम नहीं रही, रिस्पॉन्सिबिलिटी आप ही का बनता है, तो एक contingency corpus आपको भी बनने की ज़रूरत है।
Right
तो मैंने तीन कारण आपको बता दिए। <laughs> और फिर भी बात यह है कि अगर ज़रूरत ही नहीं, कुछ नहीं बोल रहा है, फिर भी वो निवेश क्यों कर रहा है, राइट?
right right right.
निवेश क्यों कर रहा है?
Hmm
क्योंकि उसको क्या ग्रीड के कारण कर रहा है या एक्साइटमेंट के कारण कर रहा है, या you know वो हॉर्स रेसिंग की तरह मैं stock market में खेलने की तरह, तो वो एक उसकी हैप्पीनेस किसी चीज़ से आती है ना, तो वो हैप्पीनेस उसकी गोल बन जाती है।
hmm
वही मैं कह रहा कहने वाला था, राइट?
hmm right
कुछ तो गोल होगा, तो वहाँ पे उसको क्या है कि फिर सपोज वो कहता है कि मेरे को stock market में डाल रहा हूँ, मेरे को you know I want to keep beating the index through my skill, मैंने मेरी इंटेलिजेंस को मैं अप्लाई कर रहा हूँ, तो उसके अंदर भी आप गोल रखिए ना कि मैं इंडेक्स को बीट करूंगा या ओवरऑल म्यूचुअल फंड को बीट करूंगा बाय how much. अगर नॉमिनल जी डी पी पे stock market चल रहा है और म्यूचुअल फंड तीन परसेंट उसके ऊपर दे रहा है, तो बारह परसेंट पंद्रह, आप आपके पूरे गोल रखिए ना, मैं बीस परसेंट रिटर्न मैं कमाऊंगा फाइव इयर्स में, वो गोल बन जाता है। तो even for a person who is playing the stock market for excitement, not for any future need, एक गोल रख के करने से आपकी डिसीजन मेकिंग इंप्रूव होती है।
hmm hmm
आपको डिसीजन making में एक मकसद होता है ऑलवेज, एक फिर एक डिसिप्लिन टुवर्ड्स that मकसद, एक कंसिस्टेंसी टुवर्ड्स आप सोच कैसे करते हैं, और इन बिटवीन वॉलेटिलिटी या डरा हुए चीज आपको मौका लगने लगते हैं तभी।
right
तो गोल का रखना मेरे लिए बहुत मुख्यत्व रखता है in any investment decision.
right and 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 sometimes sometimes people just want to invest in good businesses. उनको लगता है कि वो ओनरशिप वाली फीलिंग भी लेना चाहते हैं। I think वो भी एक उनका ऑब्जेक्टिव uh, हो सकता है कि ओके, मेरे को ये ओनरशिप करने में या stock market में इन्वेस्ट करने में इन जनरल, क्योंकि मैं अपने शायद मेरा अपना खुद का बिजनेस स्केलेबल नहीं है, but I have so much business in the stock market जो हाईली स्केलेबल है, and I want a piece of ownership of them, right?
Hmm no piece of ownership, but उसी का भी आप एक गोल रखिए ना, that business के लिए गोल रखेंगे आप कि उसकी ग्रोथ और उसके कारण मेरी शेयर होल्डिंग की ग्रोथ इस परसेंटेज पे जानी चाहिए।
Right
Without that goal how do you जज कि मेरी डिसीजन सही था या गलत था?
right
बिना गोल का जिंदगी वेस्ट है, मैं बता रहा हूँ ना। अल्टीमेटली एक गोल होना चाहिए ना, कुछ भी हो आप चूज कीजिए।
directionless है।
यस, वो बिजनेस बेहतर करना, कितना बेहतर, आपके बिजनेस में आपको दस परसेंट का रिटर्न मिल रहा है, वो बिजनेस में आपको बीस करना है, रखो बीस, फिर इवैल्यूएट करो उस डिसीजन को, सक्सेस या फेलियर एक गोल पोस्ट के साथ ही आप कर सकते हो।
Right right.
ग्रेट सर, काफ़ी मज़ा आया। एंड एज यूजुअल जैसे लास्ट एपिसोड में हमने एंजॉय किया था, यहाँ पे मैंने बहुत एंजॉय किया, बहुत कुछ सीखा।
Thank you,
And I am sure retail investors के लिए बहुत सारी लर्निंग्स हैं इसमें, बहुत सारी लर्निंग्स हैं। अगर कोई इस एपिसोड को पूरा देखता है और कुछ नोट डाउन करता है तो वो ज़रूर अपनी इन्वेस्टिंग विजडम में बहुत सारी चीज़ें ऐड करेंगे। बहुत एक्शनेबल पॉइंट्स आपने बताए और वो एक्शन भी ले पाएंगे, जो कि बहुत ज़रूरी है। Thank you very much once again and sir दोबारा से एक बार और मिलेंगे और खूब सारी बातचीत करेंगे आपसे।
thank you, thank you Neeraj,
Thank you.
<laughs> thank you, thank you.
तो आज के एपिसोड में बहुत कुछ हमें सीखने को मिला। अब समय है उस पूरे के पूरे एपिसोड की एक समरी आप लोगों के लिए बना के तैयार करना, ताकि आप लोग जो हैं कुछ टेक अवेज ऐसे ले जाएं जिन पे आप लोग जो हैं एक्शन ले पाएं। आज का एपिसोड जिसने भी सुना वो ये तो जरूर मानेगा कि एक मास्टर क्लास थी बहुत सारी चीज़ों के लिए, चाहे फिर वो लॉन्ग टर्म ट्रेंड्स हो, चाहे फिर वो मैक्रो इकोनॉमिक्स हो, या फिर why you should invest जैसे बेसिक क्वेश्चंस का आंसर हो। सबसे पहले हमने आज ये सीखा कि इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो सिर्फ two percent of the world's export है, और जो कि एक अच्छा इंडिकेटर है आज की डेट में, क्योंकि आज की डेट में जब पूरे के पूरे वर्ल्ड इकोनॉमी परेशान है तो इंडिया जो है उससे बहुत ज़्यादा इंपैक्ट नहीं फील कर रहा है। इसको ऐसे भी सोच सकते हैं कि इंडिया जो है बाकी इकोनॉमी से डीकपल्ड है। जहां एक तरफ हमारी इकोनॉमी जो है वो डीकपल्ड है, वहीं पर हमारी stock market जो है वो बची नहीं रह पाती है बाहर की इकोनॉमी से, बाहर के आने वाले पैसे से। जी हाँ, हम लोग बात कर रहे हैं एफ I I का इनफ्लो, और एफ I I का इनफ्लो डिपेंड करता है किस बात पे? एफ I I का इनफ्लो डिपेंड करता है सिर्फ और सिर्फ एक फैक्टर पे, और वो क्या था? तेल के दाम, प्राइस ऑफ ऑयल। तेल के दाम का बहुत बड़ा इंपैक्ट रहता है इंडिया की कंपनीज के ऊपर। जैसे ही तेल का दाम बढ़ता है वैसे ही एफ I Is की नजरों में इंडिया की कंपनीज जो है वो लेस अट्रैक्टिव हो जाती है और एफ I Is जो है इंडिया से चली जाती हैं। और जैसे ही तेल का दाम घटता है वैसे ही एफ I Is को लगता है कि अब इंडिया की कंपनीज का बहुत सारा फायदा होने वाला है, यानी इंडिया की कंपनी जो है बहुत सारा प्रॉफिट कमाने वाली है, यानी इन कंपनीज की जो है स्टॉक प्राइस ऊपर जाने वाली है, और एफ I Is जो है वो तुरंत आके उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने के लिए इंडिया में इन्वेस्ट करना शुरू कर देती है, जैसा कि हमने देखा हाल ही में होता हुआ। एक खास और बड़ी दिलचस्प बात आज हमने देखी कि इंडिया के इन्फ्लेशन में सबसे बड़ा रोल होता है मानसून का, और उसे हमने समझा भी कैसे, क्योंकि जब हम इंडिया का इन्फ्लेशन इंडेक्स देख रहे होते हैं वहां पे लगभग अड़तालीस परसेंट के आसपास जो है वो फूड प्राइसेस से गवर्न किया जाता है, यानी कि फूड प्राइसिंग की जो वेटेज है वो हमारे इन्फ्लेशन इंडेक्स में काफी ज्यादा है, जबकि अमेरिका में अगर आप देखेंगे तो हाउसिंग सेक्टर जो है बयालीस परसेंट डोमिनेट करता है। और यही एक कारण है कि इंटरेस्ट रेट से यू एस जो है अपनी इकोनॉमी को कंट्रोल कर सकता है, लेकिन यहाँ पे वो इतना पॉसिबल नहीं लगता है। एक खास लेसन था हमारे रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए यहाँ पे, जो इस समय कंफ्यूज है कि हमें अभी इन्वेस्ट करना चाहिए नहीं, तो Sunil सर का ऐसा मानना था कि अभी जो है निफ्टी यस अपने ऑल टाइम हाई पे है, लेकिन निफ्टी की वैल्यूएशंस इतनी ज्यादा हाई नहीं लग रही हैं। अगर इंडिया का नॉमिनल जी डी पी जो है वो आगे ऐसे ही बढ़ता रहेगा तो निफ्टी हो सकता है हर साल नए हाई बनाते रहेगी। एक चीज हमने और जानी कि Sunil सर जो है मिड कैप और स्मॉल कैप पे बहुत ज्यादा बुलिश हैं, उसके कारण भी हमें बताए गए, जिसमें से एक सबसे बड़ा फैक्टर ये था कि जब भी मार्केट में पैसा फ्लो होना शुरू होता है तो पहले लार्ज कैप्स के पास जाता है, और लार्ज कैप्स की जब बकेट्स भर जाती हैं, यानी जब वो ओवर वैल्यू होने लग जाते हैं, तो हमारे जो डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड्स हैं वो फिर ढूंढना शुरू करते हैं अच्छे मिड कैप और अच्छे स्मॉल कैप स्टॉक्स को, और वहां पे फिर बहुत ज्यादा इनफ्लो आता है और जिसके कारण फिर उन स्टॉक्स का प्राइस ऊपर जाता है। Sunil सर का यह मानना है कि दो हज़ार तेईस will belong to mid cap and small caps. जब हमने बात करी कि कौन से सेक्टर्स पे वो बुलिश हैं तो उनके बहुत बेबाकी से जो है वो आंसर आए, जिसमें सबसे पहला सेक्टर था फाइनेंशियल सेक्टर, क्योंकि वहां पे अब एक फ्लोटिंग रेट का कॉन्सेप्ट जो है इंट्रोड्यूस हो चुका है।
N P A सारे जो है वो वाइप आउट कर चुके हैं या फिर बहुत ज्यादा कंट्रोल वे में वो ले आए हैं, और साथ साथ में लेंडिंग जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ रही है। स्पेसिफिकली कॉर्पोरेट लेंडिंग की जब हमने बातचीत करी तो कॉर्पोरेट लेंडिंग एक बार फिर से जो है वो उभर के आ रही है, क्योंकि काफी साल से बहुत ज्यादा कैपिटल एक्सपेंडिचर एज सच नहीं हुआ था, कॉर्पोरेट लेंडिंग जो है बहुत कम दी गई थी और अचानक से उसमें बहुत ज्यादा बूस्ट देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली जो एक सेक्टर है जो आगे बढ़ सकता है वो है आपका banking and financial services sector. बाकी जो दो सेक्टर जिनको लेकर Sunil सर बुलिश दिखे वो था इंडस्ट्रियल सेक्टर, क्योंकि अगेन कैपेक्स यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर बहुत सारा होने वाला है और उसमें ये लोग जो है ये इंडस्ट्रियल सेक्टर जो है बहुत बड़ा रोल निभाने वाला है। और साथ साथ में तीसरा सेक्टर है डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग वाला, क्योंकि राइज ऑफ मिडिल क्लास एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाएगा इस सेक्टर को आगे ले जाने में। एक बात जो हमने लास्ट में सीखी वो ये कि आप लोगों को म्यूचुअल फंड्स के ए यू एम को लेकर ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। अगर आप लार्ज कैप और फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड्स के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ए यू एम बहुत बड़ा रोल नहीं निभाती है। ऑन the contrary अगर आप लोग स्मॉल कैप और मिड कैप के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको ए यू एम पर जरूर नजर रखनी चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि जब ए यू एम बहुत ज्यादा हो जाती है स्मॉल कैप और मिड कैप की, तो वहां पे फिर और अच्छी अपॉर्चुनिटीज को ढूंढना एक चैलेंज बन जाता है, जिससे कि हमारा पोर्टफोलियो फिर आगे परफॉर्म करना या फिर आउट परफॉर्म करना बंद कर सकता है। लास्टली दो दिक्कतें हमने देखी कि इन्वेस्टर्स जो है म्यूचुअल फंड से क्यों पैसा नहीं बना पाते हैं। नंबर वन, वो सिर्फ और सिर्फ पास्ट परफॉर्मेंस को दिमाग में रख के जो है म्यूचुअल फंड्स को चूज करते हैं, एंड नंबर टू, वो अपने पोर्टफोलियो को बहुत ज्यादा अननेसेसरी अनटाइमली चर्न करते रहते हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को एपिसोड पसंद आया। एपिसोड पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और market ki baat के सारे एपिसोड्स देखने के लिए आई बटन को चेकआउट कीजिएगा। बहुत सारे एपिसोड्स हैं, बहुत सारी लर्निंग है, बहुत सारे एक्शनेबल पॉइंट्स हैं, और आप लोग किसको देखना चाहते हैं शो पे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। With this note guys, thank you very much, stay connected, stay ahead, जय हिंद। और हाँ मित्रों, सीखते रहें क्योंकि सीखना शुरू तो जीतना शुरू। Bye bye and take care, God bless you all.
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.